नमस्कार, स्वागत है आप सभी विद्यार्थियों का उत्कर्ष की तरफ से। मैं हूं शैलेश कुमार और आज आप भूगोल की क्लास में एक ऐसे टॉपिक पर आपसे डिस्कशन होगा जो कि भूगोल के साथ-साथ अर्थव्यवस्था से भी और भारतीय समाज से भी आप कहिए बहुत हद तक जुड़ा हुआ है। तो ये बड़ा इंटरडिसिप्लिनरी टॉपिक है, बहुत ही अंतर्विषयी है और ये है कृषि से संबंधित, जिसमें आज हम लोग भारत में जो कृषि में हरित क्रांति है उस पर चर्चा करेंगे। और अभी हाल ही में जैसा आप जानते हैं, मशहूर जो कृषि वैज्ञानिक रहे हैं, बहुत आप जानते हैं आदर सम्मान के साथ उनका नाम लिया जाता है, डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन जी, उनका निधन हो चुका है। तो उस वजह से चूँकि हरित क्रांति जब जब भारत में बात होगी, जब जब भारत में कृषि के विकास की बात होगी, तब तक इनका नाम सदैव जो है याद रहेगा, अमर रहेगा इनका नाम। और इन्होंने जो किया वो बहुत ही अद्भुत कह लीजिए और बहुत ही उसमें कहीं भी कोई रिप्लेसमेंट इनका नहीं है। तो उनकी स्मृतियां हम लोगों के साथ सदैव रहेंगी। तो भारत में हरित क्रांति पर हम लोग कृषि में हरित क्रांति पर चर्चा करेंगे और इससे जुड़े सभी पहलुओं पर, क्योंकि बिना हरित क्रांति के कहानी के भारतीय कृषि पूरी तरह से अधूरी है। तो भारत में हरित क्रांति में जितने जो भी पक्ष हैं, पहलू हैं, उन सब पर हम लोग डिस्कस करेंगे। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और बड़ा इंटरडिसिप्लिनरी है, जैसा मैंने कहा अंतर्विषयी है, क्योंकि ये भूगोल के साथ, भूगोल नहीं सीधे सीधे अर्थव्यवस्था, और जहां अर्थव्यवस्था की बात आएगी वहां जाहिर तौर पर बात है, और कृषि की बात आएगी वहां समाज से भी क्या है सीधे सीधे ये विषय जुड़ता है। तो चलिए देखते हैं क्या क्या इसके संदर्भ में बात की जा सकती है। आइए, भारत में कृषि में हरित क्रांति। भारत में कृषि में हरित क्रांति, ठीक है। तो Green Revolution की बात हम लोग करेंगे। Green revolution in India. हरित क्रांति का संबंध केवल भारत से ही नहीं है, एक वैश्विक कह लीजिए यह घटना है, लेकिन चूंकि भारत पर ही फोकस करेंगे हम लोग, हाँ चर्चा कुछ करेंगे उसको आप देखेंगे। तो हरित क्रांति में जब हम लोग बात करेंगे तो इसके बहुत सारे पहलू हैं, बहुत सारे पक्ष हैं। कृषि की जब आप बात करेंगे तो एक कृषि की बेसिक समझ, एक सामान्य समझ भी आपको होना बहुत ज़रूरी है।
ध्यान रखिएगा, ये जो टॉपिक है, जैसा मैं बार बार कह रहा हूं कि आपको बहुत जगह पर आपको भूगोल के साथ साथ भारत के भूगोल, उसमें साथ साथ उसके आपके अर्थव्यवस्था, निबंध में भी, ये बहुत निबंधात्मक भी है, तो निबंध में भी आपको ये बहुत हद तक मदद करेगा। तो इसलिए इसको बहुत ध्यान से इस चर्चा पर चर्चा को सुनें और समझने का प्रयास करें कि क्या इसके पीछे पूरी कहानी कैसे है, कैसे क्या विकास हुआ है। तो इसमें हम लोग भारत के सामान्य जो कृषि के जो लक्षण हैं वो भी देखेंगे, लेकिन इसके अंतर्गत अगर आप एक फ्लोचार्ट बनाएं कि इसमें क्या-क्या चीजें हैं, तो आप सबसे पहले तो हरित क्रांति का अर्थ क्या है, हरित क्रांति से तात्पर्य क्या है, इसको आप समझना चाहेंगे। हरित क्रांति का अर्थ क्या है, हरित क्रांति का अर्थ क्या है, इसको कैसे परिभाषित करेंगे। इसके साथ साथ हरित क्रांति के संदर्भ में आप देखें कि कहां से कैसे ये प्रारंभ कैसे हुआ, इसके पीछे की कहानी क्या है, इससे संबंधित चीजें क्या हैं, आप कह लीजिए स्टेप्स क्या हैं, हरित क्रांति के लिए जो कुछ प्रमुख कदम हैं, है ना। तो हरित क्रांति के कुछ प्रमुख कदम या हरित क्रांति, हरित क्रांति के लिए महत्वपूर्ण कदम या स्टेप्स क्या-क्या हैं, शुरुआत कैसे ही, हरित क्रांति के लिए महत्वपूर्ण कुछ कदम हैं, उनकी चर्चा करेंगे। इसके अलावा हरित क्रांति का आधार क्या रहा, हरित क्रांति का भारत में आधार क्या रहा, उसके संदर्भ में बात करेंगे। फिर हरित क्रांति के चरण कैसे थे, कैसे ये आगे बढ़ी, हरित क्रांति के चरण क्या थे, भारत में हरित क्रांति के चरण, हरित क्रांति के चरण क्या रहे। फिर आप देखेंगे हरित क्रांति का आखिर लाभ क्या हुआ, हरित क्रांति के लाभ क्या क्या रहे भारत में। जाहिर सी बात है हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, अगर लाभ है तो कुछ हानियां भी शायद रही हों, निश्चित तौर पर हानियां भी रही हैं। तो हरित क्रांति से जो हानियां हों, हरित क्रांति से के जो हानियां हैं, जो इसके निगेटिव जो इम्पैक्ट्स हैं, नकारात्मक जो प्रभाव हैं, उनकी भी चर्चा हम लोग करेंगे, इनसे कौन-कौन सी हानियां हैं।
और इन चीज़ों के बाद सकारात्मकता, नकारात्मकता, इन सब चीज़ों को देखने के बाद हमें भी बात करेंगे कि आखिर द्वितीय हरित क्रांति की आवश्यकता पर बल क्यों दिया जा रहा है, भारत में सेकेंड Green Revolution किसे कहा जा रहा है, भारत में द्वितीय हरित क्रांति की आवश्यकता को क्यों महसूस किया जा रहा है, सतत संपो-, संपोषणीय जो कृषि है वो क्या है, तो सतत कृषि विकास, इसके साथ साथ देखेंगे सतत कृषि भारत में सतत कृषि विकास की अवधारणा, या इसी को आप अथवा कह सकते हैं इसी को द्वितीय हरित क्रांति का नाम भी दिया जा रहा है। द्वितीय हरित क्रांति की आवश्यकता क्या है, सेकेंड Green Revolution से संदर्भित क्या बात है, इसको भी हम लोग देखेंगे। तो आप यहां देख रहे हैं इस प्रकार से आपको एक डायमेंशंस क्लियर हो जाएंगे, आयाम क्लियर हो जाएंगे कि आखिर हम कृषि में क्या-क्या हरित क्रांति के संदर्भ में जब बात करते हैं तो क्या-क्या बात इसमें हम कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको दिखाया कि भारत में हरित क्रांति, सबसे पहले तो हरित क्रांति का अर्थ क्या है, हरित क्रांति के लिए महत्वपूर्ण कदम क्या है, क्या अचानक शुरू हो गई कि एक धीरे-धीरे कहीं ना कहीं उसके पीछे भी, उसके पीछे एक आधार कुछ ना कुछ बना, एक, एक स्टेप लिया गया, धीरे-धीरे एक एक कदम करके हम लोग आगे बढ़े। इसके अलावा जैसा हमने कहा हरित क्रांति का आधार क्या रहा, आखिर what are the basis for the green revolution in India, और किन चरणों में, किन चरणों में धीरे-धीरे स्टेप्स जो चरण हैं कैसे धीरे-धीरे इसकी प्रगति कह सकते हैं, यहाँ हरित क्रांति की प्रगति या चरण या इसके संदर्भ में हम प्रगति की बात कर सकते हैं, प्रोग्रेस जो रही। और फिर उसके बाद फिर हरित क्रांति के जो लाभ हैं, जो पॉजिटिव इंपैक्ट्स हैं वो क्या-क्या रहे, जो हानियां या निगेटिव जो इंपैक्ट्स रहे, जो नकारात्मक प्रभाव है वो क्या रहे। और अभी वर्तमान की बात करें तो आप हर जगह सतत और समावेशी दो शब्द आप देखिए, वर्तमान में कोई भी योजना परियोजना हो उसमें आप एक तो सतत और समावेशी यानी एक सस्टेनेबल और दूसरा इंक्लूसिव, ये दोनों शब्द बहुत सुनते हैं, बहुत सारे महत्वपूर्ण जो है परियोजनाओं में आप इनको देखते हैं। तो ये चीजें जो है और उसी को सेकेंड Green Revolution की बात की जा रही है, आखिर वो क्या है उनको एक एक करके देखेंगे। देखिए जब आप इन सब चीजों की बात करते हैं तो भारत में एक कहानी आप देखें कि भारत में हरित क्रांति का संबंध भारत में कृषि के इनोवेशन से लेकर हुआ। भारत में नवाचारों की जब बात होती है तो हरित क्रांति की बात होती है। भारत में जब भारत में खाद्यान्न उत्पादन की सक्षमता की बात होती है तो हरित क्रांति का जिक्र आता है। तो बहुत जरूरी है इसको एक चरणबद्ध तरीके से समझना। अब देखिए, अगर आप सामान्य तौर पर, जैसे अगर आप पूरी इस चीज को समझना चाहते हैं तो सामान्य, जैसे भारत में सामान्य कृषि के लक्षणों की अगर बात करें, एक जनरल अगर आप भारत में देखें कि आखिर कृषि के क्या लक्षण क्या आपको नजर आते हैं, एक जो परसेप्शन बनता है, सामान्य व्यक्ति भी सोच सकता है कि हाँ भारतीय कृषि इस प्रकार की अभी दिख रही है, तो उसमें आपके दिमाग में कुछ बातें आती हैं। यहां से इस चर्चा को शुरू करने से पहले, हरित क्रांति से शुरू करने से पहले एक सामान्य लक्षण की हम बात करना चाहेंगे कि भारतीय कृषि में एक सामान्य लक्षण क्या आपको नजर आता है, तो उसको आप देखें, फिर यहां से हम स्टार्ट करेंगे। एक सामान्य लक्षण पहले आप उसको देख लें, समझ लें, फिर इन चीजों को हम लोग लेकर एक एक करके चलेंगे। ठीक है, तो क्या सामान्य लक्षण, भारतीय कृषि के सामान्य लक्षण या विशेषताएं क्या हैं? भारतीय कृषि के सामान्य लक्षण क्या हैं, इसके पीछे आप इन बातों को समझेंगे तो ज्यादा बेहतर रहेगा। भारतीय कृषि के सामान्य लक्षण आप अगर देखें तो भारतीय कृषि क्या है, कैसी, तो आप कहते हैं कि भारतीय कृषि में अभी भी जीवन निर्वाह के लिए ज्यादातर कृषि होती। जीवन निर्वाह मतलब बहुत व्यावसायिक उत्पादन का अभी भी उतना प्रसार नहीं है जितना होना चाहिए, जितना कृषि में जो विकसित देश जो कर रहे हैं, जिनके यहाँ कृषि उन्नत है, एडवांस टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल किया जाता है। तो भारतीय कृषि में आप देखें तो क्या है, निर्वाहक प्रकार की कृषि। ठीक है, भारतीय कृषि अभी भी क्या है, निर्वाहक कृषि। और जब निर्वाहक कृषि होती है तो इसका मतलब जीवन निर्वाह से संबंधित होता है। जीवन निर्वाह जो जीवन यापन करने के लिए की जाती है, व्यवसायिक बहुत ज्यादा उत्पादन नहीं होता। तो यानी निर्वाहक कृषि में यह भी निहित है कि इसका मतलब भारतीय कृषि में अभी भी व्यावसायिकता का अभाव है। अभी भी क्या है, व्यावसायिकता का अभाव, यानी अभी भी व्यावसायिकता, व्यावसायिकता का पर्याप्त विस्तार नहीं, का पर्याप्त विस्तार अभी भी नहीं। ठीक है, आप देखें भारतीय कृषि में परंपरागत पद्धतियां अभी भी क्या है, परंपरागत पद्धतियों का प्रयोग किया जा रहा है। परंपरागत पद्धतियों का, परंपरागत पद्धतियों का अधिक प्रयोग किया जा रहा है। यानी अभी भी जो यंत्रीकृत कृषि है, मैकेनाइज्ड जो फार्मिंग है, उसका विस्तार इतना ज्यादा नहीं है। ये मैं आपको इसलिए समझा रहा हूं कि मैंने कहा भारतीय कृषि को आप सामान्य में एक लक्षण उसके जो है वो आप समझिए उसको, फिर जो है आप कहानी हरित क्रांति की आप एक एक करके सुनेंगे, ज्यादा आपको समझ में आएगा, ताकि एक परसेप्शन बने कि हमारी कृषि कैसी है, उसका सामान्य सामान्य उसका लक्षण है क्या। तो जीवन निर्वाह के लिए मैंने कहा कृषि होती है, परंपरागत पद्धतियों का अधिक प्रयोग है, यानी अभी भी मैकेनाइज्ड फार्मिंग जो यंत्रों से कृषि होती है वो कम है। इसका मतलब कि कृषि दक्षता में कमी, कृषि दक्षता में क्या है, इफिशियंसी जो है वो उतनी ज्यादा नहीं, जितना उत्पादकता होनी चाहिए उतना नहीं है ना, श्रम लागत ज्यादा है, चीजें बाकी कम है। तो ये देखिए, इसके अलावा आप देखेंगे तो भारतीय कृषि में जो जोतों के आकार है, लैंड होल्डिंग्स हैं, यानी खेत जो हैं, उसमें भी अभी आप देखें जोतों के आकार क्या हैं, छोटे हैं। तो जोतों के छोटे आकार, जोतों के छोटे आकार या स्मॉल लैंड होल्डिंग्स हम कहते हैं, इसको आप कह सकते हैं स्मॉल लैंड होल्डिंग्स या फ्रेगमेंटेड लैंड जिसको आप कहते हैं। अभी भी आप देखिए, जैसे आप बड़े जो राज्यों की बात कर लें और जहां जो मुख्यतः कृषि प्रधान हैं, जैसे आप देखिए अगर इधर की तरफ आप बिहार की तरफ देखें तो बिहार में इक्यानवे प्रतिशत से ज्यादा जो है वो सीमांत कृषक या मार्जिनलाइज्ड जो है कृषि कृषक हैं। सीमांत कृषक जिनके पास आप जानते हैं कि एक हेक्टेयर से भी कम जो है जोत भूमियां हैं, तो छोटे आकार हैं। आप यूपी के देख लीजिए तो यूपी में आप देखिए जो यूपी का भी आकार है चौरासी पचासी परसेंट वो भी जो है वो से अधिक जो कृषक हैं वो भी उनके पास भी सीमांत कृषक वो हैं, एक हेक्टेयर से कम जोत भूमियां हैं। तो इस प्रकार से आप देखें भारत का जो अधिकतर कृषक है वो सीमांत कृषक, यानी उसके पास छोटी लैंड जो है, और जब छोटी जोत भूमियां हैं, छोटे खेतों के आकार हैं, तो उसमें मैकेनाइज्ड फार्मिंग करना बड़ा मुश्किल होगा, है ना। वो यंत्रीकृत कृषि करना क्या है उसमें इतना आसान नहीं होगा, उसके लिए सुटेबल नहीं। तो ये जोतों के छोटे आकार आप देख रहे हैं। यहां आप देखें भारत में जो है वो अभी भी जो कृषि पर जो है अधिकतर जो लोग कृषि पर निर्भर हैं, आज भी आप भारतीय कृषि में अगर आबादी में देखें तो रोजगार के दृष्टिकोण से लगभग 55 से 60 परसेंट, लगभग वर्तमान की भी बात है, लगभग 55 से 60 परसेंट के बीच की जो जनसंख्या है अभी भी जो उनका मुख्य व्यवसाय है या कह लीजिए रोजगार के लिए कृषि पर कोई निर्भर है, कृषि पर निर्भर है। और कृषि भी आप देख रहे हैं इतनी हमारी उन्नत नहीं है, तो कृषि पर दबाव बहुत ज्यादा है। ठीक है, भारतीय आबादी का कृषि पर अधिक आबादी है। आप जानते हैं अगर आप आंकड़ों की बात करें तो भारत में कुल जो भूमि है, अगर आप कुल भूमि की बात करें तो विश्व की कुल भूमि, विश्व की कुल भूमि के संदर्भ में भारत के पास भूमि जो है वो केवल 2.4 प्रतिशत है। लेकिन जब आबादी के दबाव की बात हम करते हैं तो विश्व के कुल आबादी की तुलना में लगभग 17.7 प्रतिशत से ज्यादा आबादी भारत के पास है।
इसका मतलब स्पष्ट आप समझ सकते हैं कि भारत में संसाधनों पर, भारत में आप देखिए भूमि पर दबाव बहुत ज्यादा है आबादी का। तो वही हाल कृषि में भी है। कृषि पर आबादी का अधिक दबाव है। कृषि पर आबादी का अधिक भार, कृषि पर आबादी का अधिक भार है। इसके साथ आप देखें कि जब भी आप कृषि की बात कर रहे हैं तो बिना सिंचाई के, जब आप कृषि की बात कर रहे हैं तो बिना सिंचाई के इसमें कुछ नहीं हो सकता। सिंचाई यानी जल की उपलब्धता। हालाँकि सिंचाई की जब बात करते हैं तब आप उसको परिभाषित कर सकते हैं कि कृत्रिम तरीके से कृषि को जल की उपलब्धता, उसको हम इरिगेशन कहते हैं। कृषि में जल चाहिए, अब जल चाहे वर्षा के जल से प्राप्त हो, चाहे आप कृत्रिम तरीके से इसको जो ट्यूबवेल से लेकर नहर, ट्यूबवेल, तालाब, तमाम इस प्रकार से आप उसको सिंचाई करें। तो सिंचाई इन द सेंस कि अगर आप परिभाषित करें तो सिंचाई का मतलब कृत्रिम तरीके से जल की उपलब्धता। तो किसी भी तरीके से, चाहे वर्षा का जल हो चाहे कृत्रिम तरीके से हो, बिना जल के कृषि नहीं हो सकती। तो अभी भी आप देखिए कि यहाँ जब हम बात करते हैं तो अभी भी मानसून पर निर्भरता हमारी बहुत ज्यादा है, यानी कृषि के लिए को अगर जल के लिए मानसून पर अधिक निर्भरता अभी भी है। कृत्रिम फैसिलिटीज, इसका मतलब अभी भी हमने उतनी डेवलप नहीं की है जितना हमको डेवलप करने की आवश्यकता है। तो आप कह लीजिए भारतीय कृषि की मानसून पर, या सीधे सीधे बोलिए कृषि, कृषि का जल के लिए, कृषि की जल के लिए मानसून पर निर्भरता, अत्यधिक निर्भरता, भारतीय कृषि की जल के लिए जो है मानसून पर अत्यधिक निर्भरता है। आप देखिए एक सेंटेंस कहा जाता है कि भारतीय कृषि मानसून के साथ जुआ कहा जाता है। भारतीय कृषि क्या है? मानसून के साथ जुआ कही जाती। इसका मतलब कि बड़ी अनिश्चित, अनिश्चितता है। जुआ का संदर्भ क्या है? कभी हारे कभी जीते, यानी सर्टेनिटी नहीं है। तो वैसे यहाँ भी आप देखें कि भारतीय कृषि मानसून पर निर्भर है जल के लिए, जल के बिना खेती हो नहीं सकती, और जिस पर निर्भर है वही क्या है, अनिश्चित है। तो ऐसी स्थिति बड़ी बड़ी अजीब सी स्थिति हो जाती है। आप देखिए कि जिस पर निर्भरता है वही निश्चित नहीं है। तो इस वजह से कभी अच्छी अगर हुआ बढ़िया मानसून तो बहुत बढ़िया हुआ, नहीं हुआ सूखा पड़ गया तो प्रभावित, कहीं ज़्यादा हो गया लानीना जैसा प्रभाव आप जानते हैं, सुना होगा आपने, तो अधिक अत्यधिक बाढ़ की स्थिति उत्पन्न होगी, वो होगा। अल नीनो जैसी स्थितियों में सूखा की स्थिति उत्पन्न होगी, उससे नुकसान होगा। तो ये बहुत एक, एक कोई सेट पैटर्न नहीं है, अनिश्चित है, ये महत्वपूर्ण बात।
इसके अलावा आप देखें इन चीज़ों के संदर्भ में तो जो भारतीय कृषि है उसमें अभी भी आप देखें कि जो मौसमी बेरोजगारी और जो प्रच्छन्न बेरोजगारी है वो जो है काफ़ी ज़्यादा है। तो इसमें भारतीय कृषि में मौसमी बेरोजगारी, मौसमी बेरोजगारी, मौसमी बेरोजगारी और प्रच्छन्न बेरोजगारी समझाते हैं। प्रच्छन्न बेरोजगारी दोनों शब्द है। जैसे मौसमी का मतलब आप जानते हैं कि सीजन बेस्ड होता है, वर्ष भर काम नहीं है। कुछ ऐसे सीजन है जैसे जब भी आप देखिए, चाहे खरीफ की बुआई का समय हो, चाहे आप रबी की बुआई का समय हो, है ना, तो जब विशेष समय है, जब आप देखते हैं कभी-कभी क्या है, काम बहुत शुरुआत में जब बुआई का समय होगा, चीजें होंगी तो काफी ज्यादा काम होता है और उसके बाद फिर जो है काम काफी शिथिल हो जाता है, उतने मजदूरों की आवश्यकता फिर नहीं रह जाती। एक बड़ा सामान्य है, जब आप खरीफ का सीजन आता है, आप जून जुलाई से शुरू करते हैं, जब धान वान की आप देखिए रोपाई वगैरह, तो आप देखिए कितना ज़्यादा लेबर उसमें खेत तैयार करने से लेकर और बाकी और सारी चीज़ें रोपाई से लेकर हर चीज़ों के लिए बड़े पैमाने पर आपको श्रमिकों की आवश्यकता होती है। लेकिन जैसे जैसे चीज़ें आगे बढ़ती हैं फिर वो आप देखिए उतने लेबर की आवश्यकता होती नहीं। तो सीजन बेस्ड है, वर्ष भर पर्याप्त रोजगार अगर वर्ष भर हम देखें तो इतना नहीं है। और कोई भी आप खासकर आप युवकों की बात कर लीजिए या वर्तमान में आप बात करें तो लोग ऐसे रोजगार को चाहते हैं, अपनाना चाहते हैं जिसमें वर्ष भर उनको रोजगार मिल सके वर्ष भर। तो मौसमी बेरोजगारी का जो खतरा है उससे इसके प्रति आप कह लीजिए कि इसमें भी एक बड़ी चीज है कि युवाओं का इतना रुझान कृषि में नहीं है जितना होना चाहिए, युवाओं का रुझान इतना नहीं है। प्रचंड बेरोजगारी की अगर आप बात करें, इकोनॉमिक एक टर्म है ये, आर्थिकी का एक टर्म है। जैसे आप एक छिपी हुई प्रचंड का मतलब आप एक प्रकार से कह लीजिए जैसे कि जिसकी सीमांत उत्पादकता शून्य हो, मतलब एक ऐसे आप समझ सकते हैं कि जैसे मान लीजिए दो लोगों की जरूरत हो, आप खेत में मान लीजिए कि दो लोगों की जरूरत हो, दो लोगों में वो काम हो जाएगा खेत का जो भी होगा, लेकिन उसमें चार लोग लगे हों, छह लोग लगे हों, तो दो लोग के अलावा चाहे जितने लोग लगे हों, चार छह जो भी अलग से लगे हों, उनके लगे रहने न लगे रहने का कोई मतलब नहीं, उनकी सीमांत उत्पादकता क्या है, शून्य है, यानी उनसे उत्पादन पर कोई विशेष फर्क पड़ने वाला नहीं है। तो आप समझे कि वो लोग कहीं और जाकर काम कर सकते हैं, बल्कि ज़्यादा उत्पादक होगा, प्रोडक्टिव होगा। तो ये एक समस्या है इसमें कि दो ज़रूरत उसी में है। अब छोटे-छोटे लैंड होल्डिंग्स हैं, आबादी का भार मैंने पहले ही कहा बहुत ज़्यादा है, लगे हुए हैं उसी में, तो वो एक स्थिति है, वो भी भारत के संदर्भ में सही नहीं है। तो ये एक देख, देख सकते हैं आप। और इसके अलावा आप बात करें तो भारतीय कृषि में आप देखें कि अभी भी आप देखें कि बहुत सारी चीजें, जैसे हम लोगों ने कई संदर्भों में बात की है, तो वैसे एक और संदर्भ आप इसमें देखें कि भारतीय कृषि में जो यंत्रीकृत कृषि है वो नहीं है। भारतीय कृषि में जो सामाजिक एक कह लीजिए कि जो इज्जत है, सम्मान है, वो उतना नहीं है। यानी सामाजिक दृष्टिकोण से आप देखें तो बहुत ज़्यादा इसमें आप कहें कि मान सम्मान की दृष्टि से इसको नहीं देखा जाता है ना। तो यहाँ अधिकतर लोग क्या है, कृषि को पेशा बताने से भी उनको कतराते हैं, उनको लगता है कि जैसे बेइज्जती जैसी चीज है। तो सामाजिक दृष्टिकोण से भी क्या है, इसमें एक कह लीजिए कि कहीं ना कहीं थोड़ा सा जो भाव उत्पन्न होना चाहिए वो नहीं है कृषि से जुड़ा हुआ। और उसका सबसे बड़ा कारण यही है कि बड़ी विपन्न स्थिति में है। जब आप किसानी कहते हैं, अब ये सोचिए बड़ा दुर्भाग्य है कि जो पूरे देश को अनाज उत्पादन करके खिला रहा है, सबका पेट पाल रहा है, वो स्वयं ये कहने में भी कतराए या उसका लड़का ये कहने में कतराए कि हम किसान हैं, तो वो एक सामाजिक कहीं ना कहीं दिखाता है, क्योंकि वो गरीबी से जोड़कर उसको देख लिया जाता है। आप किसानी की बात करते हैं तो काफ़ी कुछ उसको गरीबी से जोड़कर देखा जाता है। तो सामाजिक संदर्भ में भी चीज़ें क्या है वो बेहतर उतनी नहीं है जितनी होनी चाहिए। यहाँ एक चीज़ हालांकि ये आप देखेंगे भारतीय कृषि जो है वो थोड़ा सा विविधीकृत है। विविधीकृत इन द सेंस कि यहाँ कई सारे अनाज, कई प्रकार के आप कह लीजिए दलहन तिलहन है ना, जो आप आगे जब विस्तार से चीज़ों को देखेंगे तो दलहन तिलहन के साथ और जो जिसको हम नगदी फसल कहते हैं, जैसे कपास हो गया, गन्ना हो गया, ये सब है। रोपण कृषि जिसको आप प्लांटेशन agriculture कहते हैं, उसमें चाय, कॉफ़ी, नारियल, काजू, तमाम इस प्रकार की चीज़ें हो गई। तो एक चीज़ है कि हमारे यहाँ कृषि का क्या है, काफ़ी स्वरूप काफ़ी विविधीकृत कृषि है। हमारे यहाँ काफ़ी विविधीकृत कृषि है, ये अच्छी बात है, लक्षण में वो भी शामिल है। तो विविधीकृत कृषि है, विविधता के दृष्टिकोण से काफी जो है महत्वपूर्ण है। विविधीकृत कृषि है हमारे यहाँ, हमने कहा विविधता के दृष्टिकोण से काफी क्या है, बेहतर है ये चीजें। तो आप ये देख सकते हैं निर्वाह कृषि है, जीवन यापन का दृष्टिकोण भी ज्यादा है, परंपरागत पद्धतियों का प्रयोग अधिक है, इसका मतलब आधुनिक अभी यंत्रों का प्रयोग इतने बड़े पैमाने पर नहीं हो रहा है। यहाँ फिर देखें आप, जोतों के आकार छोटे हैं, लैंड होल्डिंग्स छोटी हैं, जो बहुत बड़ी समस्या है। इसको सुधारने के लिए अभी भी जो आप कह लें कि जो लैंड रिफॉर्म्स हैं, जो भूमि सुधार हैं, उतने बड़े पैमाने पर भारत में नहीं किए जा सके। एकाक राज्य छोड़ दें, जैसे पश्चिम बंगाल में कहा जाता है कि लैंड रिफॉर्म ठीक है, उसमें देखिए बंटवारा हुआ है, बाकी अभी भी लैंड रिफॉर्म्स पर्याप्त नहीं है। तमाम जो जो खेती वगैरह है उसमें जो आप कहिए काश्तकार के अलावा जो बहुत लंबे समय से उसको जोत जुताई बुआई उसकी कर रहे हैं, उनको कह लीजिए कि उनका जो है पर्याप्त उनको अधिकार नहीं मिले हैं, तो ये भी सब समस्या है। आबादी का अधिक भार मैंने पहले ही आपको बताया। कृषि में जल के लिए मानसून पर अत्यधिक निर्भरता, ये एक बहुत बड़ी कमी है। मौसमी बेरोजगारी, प्रच्छन्न बेरोजगारी जैसी चीज़ें हैं, ठीक है, विधिकृत तो है लेकिन सामाजिक तौर पर बहुत ज़्यादा मान सम्मान से जुड़ा पेशा नहीं माना जाता अभी भी, एक बहुत दुर्भाग्य का विषय है ये। तो युवाओं का आकर्षण इतना नहीं है कृषि को लेकर, और जब तक युवा आकर्षित नहीं होगा, जब तक ये इनोवेटिव ढंग से कृषि नहीं होगी, तब तक ये समस्या बनी रहेगी। तो ये कुछ हमने समझा, एक समझाने का प्रयास किया, कुछ सामान्य लक्षण जिससे आप भारत को कृषि को समझें। अब जैसे जो हमारा मूल टॉपिक है उस पर आते हैं, ये थोड़ा बैकग्राउंड के लिए आपको जरूरी था। अब चलिए आप इस पर देखिए कि यहां आप देखें कि अब इसको एक एक करके देखेंगे, क्योंकि भारतीय कृषि को सुधारने में इसका बहुत बड़ा योगदान है। अब हरित क्रांति का अर्थ क्या है इसको आप देखेंगे। तो सबसे पहले हरित क्रांति के अर्थ की बात करेंगे। देखिए, जब हम हरित क्रांति के अर्थ की बात करते हैं, हरित क्रांति के जब अर्थ की बात करते हैं तो हरित क्रांति से तात्पर्य है कृषि में आधुनिक आगतों के प्रयोग के द्वारा कम समय में ही कृषि उत्पादकता में, कृषि उत्पादन में आमूलचूल वृद्धि से है, यानी पर्याप्त वृद्धि, ठीक है, कई गुना वृद्धि हो सकती है। क्या बात किया हमने कि हरित क्रांति से तात्पर्य क्या है कि कृषि में आधुनिक आगतों, मॉडर्न इनपुट्स कहा जाता है, मॉडर्न इनपुट्स के प्रयोग से कम समय में ही कृषि उत्पादकता, उत्पादकता का देखिए सामान्य अर्थ होता है प्रति हेक्टेयर उपज। उत्पादकता की जब हम बात करते हैं तो प्रति हेक्टेयर उपज की बात हम करते हैं, और उत्पादन का मतलब ओवरऑल प्रोडक्शन, जो कुल उत्पादन है उसकी बात हम करते हैं। तो इसके द्वारा इसमें जो तीव्र दर से हम उत्पादन करते हैं, उत्पादकता में वृद्धि करते हैं, वही क्या है, हरित क्रांति कहा जाता है। अब इसमें हमने एक शब्द इस्तेमाल किया मॉडर्न इनपुट्स। क्या कहा, जैसे मान लीजिए परिभाषित कर लीजिए इसको, तो कृषि में आधुनिक आगतों, इसी को क्या कहते हैं, मॉडर्न इनपुट्स समझाते हैं। आधुनिक आगतों के प्रयोग द्वारा, प्रयोग द्वारा कृषि उत्पादकता और कुल उत्पादन में तीव्र वृद्धि, में तीव्र वृद्धि।
अब इसमें देखिए ये शब्द महत्वपूर्ण है, ये हमने कहा आधुनिक आगत, मॉडर्न इनपुट्स। मॉडर्न इनपुट्स में क्या, मॉडर्न जब इनपुट्स की बात करते हैं तो आधुनिक आगत की बात क्या करते हैं, तो आधुनिक आगत में क्या होगा जब हम आधुनिक आगत या मॉडर्न इनपुट्स की बात करते हैं। इसमें जब बात करेंगे आप तो हाई यील्डिंग वैरायटी, जो उच्च उपज वाली किस्में हैं, जो उच्च उपज के बीज हैं, उच्च उपज वाले बीजों का प्रयोग, कृषि में उच्च उपज वाले बीजों का प्रयोग, जो हाई यील्डिंग वैरायटीज बोलते हैं आप, क्या बोलते हैं, जो आप हाई यील्डिंग वैरायटीज बोलते हैं, तो उच्च उपज के बीजों का प्रयोग। इसमें आप देखें इसके साथ कीटनाशक रसायनों का सभ्य प्रयोग, रासायनिक उर्वरकों का बड़े पैमाने पर प्रयोग, रासायनिक उर्वरकों का प्रयोग, कृषि में कीटनाशक और खरपतवार नाशक और खरपतवार नाशकों का प्रयोग, सिंचाई की सुविधाओं का, यह भी उसी में है, सिंचाई की सुविधाओं का व्यापक जो विस्तार, या सिंचाई सुविधाएँ आप लिख दीजिए, सिंचाई सुविधाएँ, सिंचाई सुविधाएँ, इरिगेशनल जो फैसिलिटीज हैं। इसके साथ साथ आप देखें कृषि में यंत्रों का जो उपयोग है, कृषि में आधुनिक यंत्रों का उपयोग, कृषि में आधुनिक यंत्रों का उपयोग, क्योंकि आधुनिक यंत्रों का उपयोग कृषि दक्षता को, इफिशियंसी को बढ़ा देगा, प्रोडक्शन को बढ़ा देगा, प्रोडक्शन को बढ़ा देगा, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो these are the modern inputs you can say, ये आप आधुनिक आगत कह सकते हैं। उच्च उपज वाले बीज की बात मैंने किया, केमिकल फर्टिलाइजर्स की बात किया, रासायनिक कीटनाशक, ठीक है, इंसेक्टिसाइड जो आप देखिए तमाम इस प्रकार से सारी चीजें हैं, खरपतवार नाशक, इन सब का प्रयोग, सिंचाई सुविधाएँ, कृषि में आधुनिक यंत्रों का प्रयोग, ये सारी जो बातें हैं ये आधुनिक आगत। तो इनका प्रयोग करके, इनका प्रयोग करके कम समय में जो कृषि उत्पादन में आप आमूलचूल वृद्धि करते हैं, है ना, तो वो जो है आप देखिए उसी को हरित क्रांति कहा जाता है। क्या कहा जाता है? हरित क्रांति। ध्यान दीजिएगा, हरित क्रांति देखिए जब शब्द की बात करेंगे आप, ये तो अर्थ हो गया, ये क्या हो गया? अर्थ हो गया, कृषि उत्पादकता को बढ़ाने के संदर्भ में है, है ना। जब आप अर्थ की के अलावा बात करेंगे शब्द का सबसे पहले प्रयोग, तो ध्यान दीजिएगा कि हरित क्रांति जो शब्द है, हरित क्रांति Green Revolution जिसको आप कहते हैं, ठीक है, शब्द का सबसे पहले प्रयोग विलियम गैड के द्वारा किया गया था। प्रयोग विलियम गैड, विलियम गैड द्वारा 1968 में किया गया। 1968 में एक सेमिनार के दौरान किया गया था, जिसमें आप ये बात करें कि एक प्रकार से जो थर्ड वर्ल्ड नेशन में जो फूड क्राइसिस, एक सेमिनार था food crisis in third world nation, तृतीय विश्व, तृतीय जो विश्व के देशों में जो खाद्य जो है संकट के संदर्भ में एक सेमिनार था, उसमें इन्होंने किया था। तो विलियम गैड के द्वारा 1968 में, ध्यान दीजिएगा मैं बात क्या कर रहा हूं, मतलब मैंने कहा कि the term green revolution was first used by William Gadd in 1968। पहली बार यह शब्द का प्रयोग, प्रक्रिया पहले से चल रही थी, प्रक्रिया पहले से चल रही थी। अभी बात करेंगे आप कि यह प्रक्रिया कहां से कैसे शुरू हुई, इसके पीछे कौन से जनक हैं, क्या हैं। शब्द का जो प्रयोग है वो अलग बात है कि शब्द सबसे पहले दिया विलियम गैड ने 1968 में, और जैसा मैंने अभी इस्तेमाल किया कि फूड क्राइसिस पर चर्चा पर चर्चा चल रही थी, उसमें थर्ड वर्ल्ड नेशन में जब आप तृतीय विश्व के देश की बात करते हैं तो इसमें क्या है, कैसे देश आएंगे, इसमें ना विकसित होंगे ना विकासशील देश होंगे। उस समय की जो स्थिति थी, आप कहें कि जो तृतीय विश्व के देश हैं उसमें जो भूखे गरीब, जिसमें आप देखिए जैसे पूरे के पूरे अफ्रीकन जो कंट्रीज की बात थी, उसमें तमाम जो है मैक्सिको और उससे जो दक्षिण अमेरिका के तमाम जो देश हैं उनके संदर्भ में है, दक्षिण एशिया, दक्षिण पूर्व एशिया के संदर्भ में बात हो रही थी, यानी यूरोप और अमेरिका इन सबको छोड़कर, अधिकतर यूरोप, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया ये सब छोड़कर अधिकतर जो आप देखें कि जो गरीब देश थे, जो गरीब देश थे जहां खाने का संकट था, जहां आबादी का आकार बड़ा था, खाने का संकट, उसको अधिकतर को तृतीय विश्व के देश की बात की जाती थी, कहा जाता था। तो उसमें देखिए, उसमें चर्चा पर चर्चा में इन्होंने ये शब्द दिया विलियम गैड 1968 में।
लेकिन जो ये प्रक्रिया है, ये आप देखें, सबसे पहले जो हरित क्रांति की प्रक्रिया है, ये इसका प्रारंभ हुआ 1950 के दशक में, ये मैक्सिको में 1950 के दशक में मैक्सिको में हुआ। मैक्सिकन फूड क्राइसिस थी मैक्सिको में, एकदम मैक्सिको मध्य अमेरिका का एक देश है, आप जानते हैं। तो इसमें फूड क्राइसिस थी और एक अजीब सा आप देखिए कि एक तरफ फूड क्राइसिस थी मैक्सिको में, लेकिन बड़े पैमाने पर ताकि खाद्य की जो खाद्यान्न की जो कीमतें हैं वो ऊंची बनी रहें। एक तरफ देखिए उसी का एक देश जो है वो भुखमरी के कगार पर है, दूसरे भारत जैसे देश भी भुखमरी के कगार पर हैं, और अमेरिका जैसे देश बड़े पैमाने पर गेहूं वगैरह अपना देखिए क्या कर रहे हैं, वो नष्ट कर रहे हैं। आप सोचिए कि क्यों, क्योंकि ताकि कीमतें ऊंची रहीं, ऊंची रखी जा सकें, कीमतें बनी रहें, इसके लिए वो नष्ट कर रहे हैं, बाकी लोग मर रहे हैं। तो बड़ा अमानवीय एक कह लीजिए आप एक प्रकार से वो दृश्य रहा होगा उस समय। तो उसी समय आप देखें एक व्यक्ति जिनको आप विश्व के स्तर पर आप देखें तो हरित क्रांति का जनक कहते हैं आप, तो हरित क्रांति का जो जनक है भारत के संदर्भ में कौन है वो भी चर्चा करेंगे। पूरी कहानी हमने कहा ताकि आप इससे जुड़े सारे मुद्दे को आप अच्छे तरीके से समझ सकें। हमारे जो भी टॉपिक जिस पर डिस्कस करेंगे, उद्देश्य यह रहता है कि कोई भी उससे संबंधित जो पक्ष है वो छूटे ना, और एक कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग, एक संपूर्ण समझ आपकी बने। जब तक संपूर्ण समझ नहीं बनेगा तब तक आपको सिविल जैसे एग्जाम के लिए आपको सही विजन, सही जो है दृष्टिकोण वो विकसित नहीं हो पाएगा। तो आप देखें तो किसको जनक कौन कहा जाता है? हरित क्रांति के जो जनक हैं, हरित क्रांति के जो जनक हैं, फादर ऑफ green revolution, वो नॉर्मन बोरलॉग, नॉर्मन बोरलॉग कहे जाते हैं। तो हरित क्रांति के जो जनक हैं, father of green revolution, father of green revolution, father of green revolution वो नॉर्मन बोरलॉग है। ये अमेरिकी हैं एक, मतलब अमेरिकी थे, अमेरिका में पैदा हुए, लेकिन इन्होंने अपनी जो कर्मस्थली, अमेरिका में पैदा तो हुए, लेकिन उन्होंने जो अपनी कर्मस्थली थी, अपनी जो कर्मस्थली थी वो क्या चुना, उस कर्मस्थली को इन्होंने मैक्सिको को अपनी कर्मस्थली चुना, है ना। तो अमेरिकन नागरिक थे लेकिन कर्मस्थली इन्होंने मैक्सिको को चुना। ये विश्व में हरित क्रांति के जनक थे और 50 का दशक था जब इन्होंने देखिए कि जो मैक्सिको में बहुत सारे प्रयोग किए और कुछ बौनी किस्म की प्रजातियां उत्पन्न की क्रॉस फर्टिलाइजेशन से, जिसको संकर प्रजाति या हाइब्रिड कह लीजिए प्रजाति, गेहूं की, गेहूं के क्या है संकर प्रजाति के निर्माण में इनका बहुत महत्वपूर्ण था। मैक्सिको में इनका जो कर्मस्थली इनकी रही मैक्सिको रही, ठीक है। तो मैक्सिको में मेक्सिको में आप कह लीजिए, मेक्सिको में कृषि में संकर जो प्रजातियां, संकर प्रजातियों, बीजों की जो संकर प्रजातियों का प्रयोग किया, संकर प्रजातियों बीजों का प्रयोग किया, खासकर गेहूं के संदर्भ में, वीट के संदर्भ में, और उससे देखा कि बहुत कम समय में ही उत्पादन जो है कई गुना बढ़ गया। तो बहुत महत्वपूर्ण रहा, जब उत्पादन में बड़ा वृद्धि हुई तो एक प्रकार से कह लीजिए प्रोत्साहन मिला। और आप देखें नॉर्मन बोरलाग को, आप देखें कि शांति का नोबेल पुरस्कार भी, इनको शांति का नोबेल पुरस्कार, जो नॉर्मन बोरलाग आप देख रहे हैं, इनको शांति का नोबेल पुरस्कार भी दिया गया। तो नॉर्मन बोरलाग को, नॉर्मन बोरलाग को पीस प्राइज जो है शांति का, शांति का नोबेल पुरस्कार भी दिया गया। क्योंकि आप जानते हैं कि कृषि कोई कैटेगरी नहीं है, नोबेल में कृषि कोई कैटेगरी नहीं है, तो एक प्रकार से कह लीजिए किसी की भूख को शांत शांत करना, इससे बड़ा शांति और क्या हो सकता है। तो शांति का इनको नोबेल पुरस्कार भी इनको प्राप्त हुआ है नॉर्मन बोरलाग जी को, इसका ध्यान रखिएगा। भारत के संदर्भ में जब आप बात करें तो मेक्सिको को इन्होंने पूरी तरह से अपनी कर्मस्थली बनाया। मैंने कहा गेहूं के क्षेत्र में हाइब्रिड जो संकर प्रजाति था उसका इस्तेमाल किया, जिससे उत्पादन में बहुत तेजी से वृद्धि हुई। और हाइब्रिड जो सीड हैं उनके लिए बहुत बड़े पैमाने पर जल की आवश्यकता होती है, उनके लिए रासायनिक उर्वरकों के बड़े पैमाने पर, कीटनाशकों, खरपतवार नाशकों की आवश्यकता होती है। तो ये सब इनपुट्स हैं जो चाहिए जब आप हाइब्रिड सीड का इस्तेमाल करते हैं, तो ये सारी चीजें चाहिए। तो वो सारी बातें रहीं। अब इसमें देखिए भारत के संदर्भ में चूंकि बात करें, मुख्य चर्चा भारत पर करना है, तो भारत के संदर्भ में, भारत के संदर्भ में डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन जी को, डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन, भारत के संदर्भ में डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन जी को हरित क्रांति का जनक मानते हैं।
ठीक है, तो इंडियन कॉन्टेक्स्ट में आप देखिए, भारत में जिन्होंने लोगों के मुंह तक निवाला पहुंचाने का काम किया, उसमें योगदान डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन जी का है। तो इसीलिए भारत के संदर्भ में, भारत के संदर्भ में जो है इनको हरित क्रांति का जनक कहा जाता है। अब देखें कि इन्होंने आप क्या किया कि उन्नीस सौ इकसठ में आप कहें कि इकसठ में एम एस स्वामीनाथन ने नॉर्मन बोरलाग को आमंत्रित किया भारत, है ना। तो 50 के दशक से उधर चल रहा था, हमने कहा 60 का जो दशक था वो भारत के लिए बड़ा गंभीर था। अब आप समझिए इसको, एम एस स्वामीनाथन ने 1961 में नॉर्मन बोरलाग को भारत आमंत्रित किया, बताया, चर्चा पर चर्चा किया। वो भी इच्छुक थे क्योंकि जहां जहां आबादी का आकार बड़ा था, भूखमरी की स्थिति थी, वहां भारत जैसे देश आप देखिए अमेरिका से बड़े पैमाने पर गेहूं का आयात करते थे और भारत को बेगिंग बाउल कहा जाता था। ध्यान दीजिएगा, भारत को बेगिंग बाउल कहा जाता था। अब आप सोच लीजिए, भारत को सिप टू माउथ कहा जाता था। मतलब भारत की ये स्थिति थी कि भारत बड़े पैमाने पर अपनी खाद्यान्न आवश्यकताओं के लिए, किस पर, खासकर गेहूं के लिए अमेरिका पर निर्भर था। अमेरिका भारत को गेहूं का निर्यात करता था। मैंने क्या कहा, भारत को बेगिंग बाउल भी कहा गया। सोच लीजिए, भीख का कटोरा। अब आप सोच लीजिए शब्द कितने अपमानजनक लगते हैं। अगर आप एक भारतीय हैं या कहीं किसी भी देश के किसी कोने के नागरिक हैं और अगर आपके देश को अगर ये कहा जाए कि हाँ वो भीख का कटोरा बेगिंग बाउल है, तो शर्म आनी चाहिए हम लोगों को अपनी क्षमता पर। क्योंकि अगर देशभक्ति नहीं है, अगर आपके अंदर आत्मसम्मान की भावना नहीं है, तो पढ़ना पढ़ाना मैं कह रहा हूं सब बेकार। वो चीजें आपको अंदर से प्रेरित करें कि आप अपने पोटेंशियल को, जब तक पढ़ाई का आप मर्म नहीं समझेंगे, इसेंस नहीं समझेंगे, ये पूरी कहानियां केवल कहानी पढ़ने के लिए नहीं है, या जब मैं पढ़ाता हूं तो केवल इसलिए नहीं कि नहीं चलिए एक टॉपिक है मैं इसको समाप्त कर दूं। वो अंदर से एक अजीब सा एक मन में वो जो उठता है कि क्या हम भारतीय वास्तव में इतने कमजोर थे, या आज अगर किसी क्षेत्र में हम हैं तो इतने हम कमजोर हैं। तो आप पढ़ने के साथ साथ आपके अंदर ये आना चाहिए कि हाँ इस स्थिति को जो भी है और हम कैसे अपने देश को और बेहतर बना सकते हैं। तो मेरी नज़र में तो एम एस स्वामीनाथन जी जैसे लोग, इनसे बड़ा संत और कोई नहीं, इनसे बड़े वास्तविक वास्तविक संत महात्मा तो ऐसे लोग हैं कि जिन्होंने सोचिए कि भूखों को तक निवाला पहुंचाने का काम किया। मैं बार बार कह रहा हूं कि अभी हाल ही में इनकी डेथ हुई है, तो ये इनको याद करना है तो इसी रूप में याद कर सकते हैं कि नए नए जो लोग हों, कृषि के प्रति युवाओं का दृष्टिकोण बदले, कृषि को लाभ का एक व्यवसाय बनाया जाए, कृषि को लाभ का व्यवसाय बनाया जाए। और भारत जैसे कृषि प्रधान देश में जब तक कृषि का उत्थान नहीं होगा, जब तक गांवों का इस प्रकार से विकास नहीं होगा, कृषि का विकास नहीं होगा, किसानों की स्थितियां जब तक नहीं सुधरेंगी, किसानों की आत्महत्या जो सुसाइडल टेंडेंसीज हैं वो नहीं रुकेंगी, जो कर्ज में डूबे हुए हैं, जो अपना अपना खुद का प्राण लेने पर वो विवश हैं, जब तक उन स्थितियों में बदलाव नहीं आएगा, तब तक आप कह लीजिए भारत का विकास, आप कैसे सब समझते हैं कि भारत का विकास होगा, कैसे हम एक देश के रूप में आगे बढ़ सकते हैं, तो वो तो केवल एक बेईमानी होगी। तो इस वजह से इन चीजों को आप समझिए। तो हरित क्रांति का मैंने कहा इन्हें जनक कहा जाता है और इन्होंने इनको आमंत्रित किया। जैसा मैंने कुछ शब्द इस्तेमाल किए हैं, आप उनको ध्यान दीजिएगा। भारत को क्या है, बेगिंग बाउल के नाम से भी क्या कहा जाता था भारत को? भारत को बेगिंग बाउल कहा जाता, ठीक है। भारत को मैंने क्या कहा, ship to mouth, ship to mouth. ये सारी चीजें क्या है, ये आता था भारत के पास पैसे तक देने के लिए नहीं थे। अमेरिका से बड़े पैमाने पर हम क्या है आयात करते थे और पैसे देने तक के लिए स्थिति नहीं थी हमारी। उसमें भी और कुछ चीजें हैं जो आपको देखें तो आपका, आपका एक, आपकी एक अंडरस्टैंडिंग या समझ विकसित होगी। आप देखें उसमें कुछ चीजें जो महत्वपूर्ण हैं वो क्या है। जैसे मैंने कहा 1961 में इन्होंने आमंत्रित किया। 1961 में स्वामीनाथन जी ने नॉर्मन बोरलॉग को भारत आमंत्रित किया, उनसे चर्चा, चर्चा पर चर्चा की और जो बदहाली और ये सारी चीजें थी उसको कैसे दूर किया जाए उस पर क्या है विचार विमर्श किया। अब आप देखें कि यहां कैसे कैसे किन किन चीजों से कैसे कैसे होते हुए चीजें आगे बढ़ी। आप सोच कर देखिए, मैंने कहा 60 का दशक जो है भारत के लिए बहुत महत्वपूर्ण था। उन्नीस सौ बासठ में एक तरफ आप देखिए ये चीजें चल रही थी। उन्नीस सौ बासठ में आप पूरा बैकग्राउंड देखें, इस चीजों को समझें। भारत क्या है बड़े पैमाने पर इस समय क्या है आयात, इसको आप देख ही रहे हैं। ये क्या है एक प्रकार से किससे संबंधित है, भारत बड़े पैमाने पर खाद्यान्नों, विशेषकर इसमें देखिए गेहूं का आयात कर रहा था, का आयात कर रहा था। उन्नीस सौ बासठ में आप देखें, उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन युद्ध हुआ। स्थिति को थोड़ा समझने का प्रयास करिए गंभीरता। भारत चीन युद्ध हुआ उन्नीस सौ बासठ में।
ठीक है, इसके बाद चौसठ में आप जानते हैं नेहरू जी की मृत्यु हुई, लाल बहादुर शास्त्री जी ने कमान संभाली भारत की। आपको याद होगा, आप तमाम आर्टिकल पढ़ेंगे तो आप देखिए उन्होंने हफ्ते में एक दिन उपवास की बात की। हमारी स्थिति ऐसी थी कि हफ्ते में एक दिन उपवास रखने को कहा गया भारतीयों को। ठीक है, पीएल फोर एट्टी करके हम लोग गेहूं का आयात करते थे अमेरिका से। अमेरिका ने आयात करने से भी मना कर दिया, अमेरिका ने आयात करने से मना कर दिया। और साथ साथ 1965 में, 1965 में आप सोचिए, 1965 में भारत पाक युद्ध हुआ, भारत पाक युद्ध हुआ, अमेरिका ने मना किया। यही समय था अमेरिका ने गेहूं भेजने से मना किया और साथ साथ हमारे पड़ोसी को पैटर्न टैंक दिया। हमारे पड़ोसी को पैटर्न टैंक, थोड़ा विस्तार हो रहा है लेकिन समझने के लिए जरूरी है। पैटर्न टैंक दिया वहां जो अजय माना जाता था। मतलब स्थितियां सोचिए, एक तो वैसे युद्ध की समय स्थिति जर्जर हो जाती थी, हमको गेहूं का निर्यात यानी निवाला हमारा छीन कर हमारे पड़ोसी को जो है, जो उसको पैटर्न टैंक जो उस समय अजय माना जाता था दे रहे हैं। ठीक है, तो भारत की ये, ये किसी कितनी ऐसी अजीब सी दशा रही होगी, सोचिए कैसी स्थिति रही होगी वह। और इसी समय, इसी समय एक व्यक्ति जिनको हम बार बार कह रहे हैं स्वामीनाथन जी, जितना सम्मान किया जाए इनका कम है, वो विचार विमर्श और चर्चा कर रहे थे। बोरलाग जी का बहुत बड़ा इसमें योगदान है कि कैसे भारत में इस भुखमरी और गरीबी को कम किया जाए, कैसे जिसको भूखों और नंगों का देश कहा जा रहा हमें, हमें भीख का कटोरा, begging bowl, sieve to mouth जैसी चीजें हमें कही जा रही हैं, तो कैसे उससे हम निजात पाएं। इसी समय आप देखिए इन सब चीजों से आपको पता होगा भारत में जो पहली पंचवर्षीय योजना थी इक्यावन से छप्पन, दूसरी छप्पन से इकसठ, तीसरी इकसठ से छाछठ तक चली और उसके बाद रोलिंग प्लान आ गया। छाछठ के बाद सोचिए और स्थिति कैसे गंभीर थी। तो ये साठ का दशक अजीबोगरीब था। छाछठ के बाद रोलिंग प्लान, पंचवर्षीय योजना के लिए भी पैसा पर्याप्त नहीं था, एक एक वर्ष की आप देखिए योजनाएं बनी गई। उसी समय आप समझें कि उसी समय कैसे कैसे चीजें आगे बढ़ रही थी। आप देखिए कहानी यहीं से, तो कैसे कैसे कदम क्या थे। उन्नीस सौ इकसठ से आप कहानी समझिए कैसे कैसे। 1961 में आप देखें, 1961 में भारत ने आईएडीपी प्रोग्राम, आईएडीपी प्रोग्राम चलाया भारत ने। इसी को कहते हैं intensive agricultural district programme. Intensive agricultural district programme यानी इसको हिंदी में क्या कहेंगे आप, सघन कृषि जनपद कार्यक्रम, सघन कृषि जनपद कार्यक्रम। क्या चलाया? सघन कृषि जनपद, जनपद कार्यक्रम। बहुत महत्वपूर्ण था ये। कैसे स्टेप, कैसे स्टेप लिया हमने, ठीक है। ये क्या था? ये एक प्रकार का पायलट प्रोजेक्ट था, ध्यान दीजिएगा, क्योंकि एक अभी हमारे पास चीजें थी पर्याप्त नहीं, हमने केवल अपने आप को थोड़ा सा जांचना परखना स्टार्ट किया। तो ये जो चीजें थी आप देखिए क्या था, it was a pilot project. ये पायलट प्रोजेक्ट था। पायलट प्रोजेक्ट वो होता है कि जो आप कह लीजिए एक प्रकार से चीजों को परखना, पायलट प्रोजेक्ट था। परखा जाता है कि चीजें हमारी किस हद तक हैं, कितना क्या चीजें हो सकती हैं, क्या एक प्रयोग के स्तर में है, प्रारंभ के स्तर में है। तो पायलट प्रोजेक्ट था ये सात भारत के सात जिलों में, सात जिलों में, सात जिलों में आप देखिए तो कुल जो है ये सात जिले जो हैं भारत में उसमें चलाया गया। आप देखें इसमें आप देखते हैं, देख सकते हैं अगर आप सात जिलों की बात करें तो इसमें आप देखें कई सारा था, जैसे पंजाब का जालंधर कह लें, यूपी का अलीगढ़, ठीक है, बिहार का शाहाबाद, राजस्थान में पाली, छत्तीसगढ़ में रायपुर, छत्तीसगढ़ में रायपुर। इसमें आप देखें छत्तीसगढ़ में वेस्ट गोदावरी, आंध्र प्रदेश में पश्चिमी गोदावरी, आंध्र प्रदेश में तो जालंधर, अलीगढ़, शाहाबाद, पाली, पश्चिमी गोदावरी, और इसमें आप देखें तंजावुर, इसमें तंजावुर भी है एक तमिलनाडु में, तंजावुर जिसको चावल का कटोरा भी कहा जाता है तमिलनाडु का। तो आप सात जिले देखें, पंजाब में जालंधर कहा मैंने, अलीगढ़, अलीगढ़, यूपी का शाहाबाद, बिहार, पाली, राजस्थान, रायपुर, छत्तीसगढ़, पश्चिमी गोदावरी, आंध्र प्रदेश और तंजावुर तमिलनाडु। तो आप इस प्रकार से देखिए कि कुल सात जिले इनमें चलाया गया और जब ये सक्सेसफुल रहा तो इसी को बढ़ाकर कुल 28 जिलों में इसका विस्तार किया गया। और जैसा मैंने कहा ये पायलट प्रोजेक्ट है, इसको बढ़ाकर 28 जिलों में फिर से किया गया जब विस्तार हुआ, और ये क्या है, सक्सेसफुल रहा। ये क्या है, सफल रहा। ध्यान दीजिएगा, यह सफल रहा। यह जो प्रोग्राम है, कार्यक्रम है, वो क्या है, सफल रहा। अब जब सफल रहा ये, जब ये सफल रहा, सफलता इसकी सुनिश्चित हुई, तो फिर क्या है, इसी को आगे आप देखेंगे। अब देखिए इसको आगे, 19 क्रम समझिएगा, 1964-65 में इसी आईएडीपी को आईएएपी कर दिया गया। इसमें कुछ नहीं, इंटेंसिव एग्रीकल्चरल जो डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम था उसी की जगह एरिया प्रोग्राम कर दिया गया। क्या इसकी बात क्या होगा कि नाम क्या हो गया इसका? इंटेंसिव एग्रीकल्चरल एरिया प्रोग्राम, सघन कृषि क्षेत्र कार्यक्रम, सघन कृषि इंटेंसिव एग्रीकल्चरल एरिया प्रोग्राम हो गया। डी की जगह केवल आप देखिए एक में बदलाव हुआ। अब ये जो था ये एक प्रकार का प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट था, वो पायलट प्रोजेक्ट था, ये एक प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट था, समझिएगा, और बड़े पैमाने पर एक प्रैक्टिकल प्रोग्राम था ये। ये एक प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट था, प्रैक्टिकल प्रोग्राम, प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट कह सकते हैं ये। ये 114 जिलों में, ये कुल 114 जिलों में, देश के विभिन्न चुनिंदा जिलों में, कुल मिलाकर 114 जिलों में। और बाद में जब इस सफल हुआ, ये भी क्या हुआ, सफल, successful, it was also successful, ये भी क्या है, सफल रहा। और सफल रहा तो धीरे धीरे क्या है, उत्साह बढ़ता गया, कॉन्फिडेंस बढ़ता गया, इसको विस्तृत करके 150 जिलों तक विस्तार किया गया, ठीक है, इसको एक्सटेंड कर दिया गया 150 जिलों में। ये जो स्थितियाँ रहीं, इसी के बाद आप देखें 1966-67 में, ये जो आप इसको देख रहे हैं, इनकी सफलता के बाद ही उन्नीस सौ छाछठ सड़सठ में, 1967 में आप देखें, इसके बाद हाई यील्डिंग वैरायटी प्रोग्राम क्या लाया गया, हाई यील्डिंग वैरायटी प्रोग्राम, इसी को आप क्या कहते हैं, उच्च उपज, उच्च उपज किस्म कार्यक्रम, किस्म कार्यक्रम। तो ये जो आपके हाई यील्डिंग वैरायटी यानी जो हाइब्रिड सीड हैं, संकर जो बीज हैं, उनको इंट्रोड्यूस किया गया। और यही सबसे प्रमुख आधार है, ये भी जान लीजिए, मतलब these are the basis for green revolution.
यही आधार रहे। तो उच्च उपज के जो है, और वास्तव में छाछठ सड़सठ से जब ये हाई यील्डिंग वैरायटी प्रोग्राम, जिसको एच वाई बी पी कहते हैं शॉर्ट में, इसको शॉर्ट में H Y B P B P कहते हैं, यही वास्तव में, यहीं से वास्तविक, यही अगर आप क्या कहेंगे तो यहीं से क्या कहेंगे, यहीं से भारत में हरित क्रांति की वास्तविक शुरुआत मानी जाती, की वास्तविक शुरुआत मानी जाती। तो इसका मतलब यह नहीं कि जो आपने स्टेप्स देखे वो वो सब एक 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 एक, इसीलिए कहा जाता है कि एक एक कदम की जो आप यात्रा करते हैं ना, एक कहावत है ना कि the journey of thousand miles must begin with a single step. हजारों मील की यात्रा भी एक एक कदम से शुरू होती है। आप प्रारंभ तो करिए, शुरुआत तो करिए। तो आपने देखा कैसे इकसठ से चीजें शुरू हुई और छाछठ सड़सठ तक हमने कहा कि ये यहीं से जो है वास्तविक शुरुआत जो है, वास्तविक हरित क्रांति की वास्तविक शुरुआत यहीं से मानी जाती है। जब कभी आप तथ्यात्मक दृष्टि से कभी क्वेश्चन आता है तो आप यहीं से इसको बताते हैं कि उन्नीस सौ छाछठ सड़सठ यही क्या है, हरित क्रांति का प्रारंभ यहीं से। लेकिन उससे पीछे जो I A D P, I A A P programme है उसको आपने देखा, उसका महत्व क्या है, कहीं से भी कमतर नहीं है, वो बहुत महत्वपूर्ण है अपने आप में। तो वो आपने देखा। अब यहां से इतनी चीजें आपने देखी कि एक प्रकार से यहां तक हम पहुंच गए। आपने योगदान की चर्चा बात की, योगदान आपने देखा कि किस प्रकार आपने स्थितियों को देखा कि कैसी स्थितियों में हमने ये चीजें की। तो आप कहते हैं ना कई बार विध्वंस में ही निर्माण होता है, जब एकदम ये स्थिति हो जाती है कि नहीं सब कुछ नष्ट हो जाने की कगार पर पहुंच गया। हालांकि ऐसी नौबत ना आए तो ज्यादा बेहतर है, लेकिन हम भारतीय तभी जगते हैं जब लगता है कि नहीं अब चीजें एकदम खराब हो गई। तो यहां से देखिए चीजें शुरू हुई। अब यहां से आगे बढ़ेंगे, ये कदम है, स्टेप्स थे। अब आप देखेंगे कि आखिर भारत में हरित क्रांति का आधार क्या रहा, प्रारंभ कहां, क्षेत्र क्या है। इसमें एक ये भी बात समझिए कि भारत में हरित क्रांति के क्षेत्र क्या रहे, भारत में हरित क्रांति का आधार क्या रहा। तो क्षेत्र बना पश्चिमी उत्तर जो भारत आप देखिए, पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, मेन जो सेंटर या हब बना वो बना पंजाब। जब आप मेन सेंटर की बात करते हैं हरित क्रांति में तो क्या बना, पंजाब। पंजाब के साथ मैंने कहा हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश तक इसका लाभ रहा। आखिर यही क्षेत्र क्या थे, क्यों थे? अब जैसे एक प्रश्न आता है, प्रश्न ये आता है कि जैसे मान लीजिए पूर्वी भारत में बड़ा फर्टाइल सॉइल है। अगर आप पूर्वी भारत में देखें तो आप देखिए पूर्वी उत्तर प्रदेश देख लीजिए, आप पश्चिम बंगाल देख लीजिए, बिहार देख लीजिए, बहुत क्या है प्राकृतिक रूप से बड़ी उर्वर मृदा है, फर्टाइल सॉइल है। लेकिन क्या कारण है, तो प्रश्न आता है कि क्या कारण है कि पूर्वी भारत में उत्पादक या उर्वर मृदा के बावजूद यहां से हरित क्रांति क्या है, हरित क्रांति यहां से शिफ्ट कर गई या यहां से खिसक कर पश्चिमोत्तर भारत की ओर चली गई। तब ये कोई ऐसा तो नहीं कोई वस्तु है कि खिसक कर यहां से चली गई, एक उपमा दी जाती। तो उसका कारण क्या है वो भी डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये बहुत डायनेमिक सेक्शन है, ये बहुत डायनेमिक सेक्शन है, इसमें सारी समझ आपको होनी जरूरी है, लेकिन आएगा वक्त उसकी भी चर्चा करेंगे। तो यहां क्या है कि आखिर हरित क्रांति का जो आधार है वो क्या है, तो पहले आप आधार समझिए कि क्या आधार रहे, देख भी रहे हैं आप आधार क्या है, और फिर क्षेत्र के साथ साथ क्यों वहीं प्रारंभ हुआ, उसके बाद फिर कैसे कैसे इसके चरण थे, कैसे कैसे आगे बढ़े, फिर इसमें पॉजिटिव क्या रहा, निगेटिव क्या रहा है, और द्वितीय हरित क्रांति की आवश्यकता क्यों हो रही है, इन सारी बातों पर, क्योंकि सभी से प्रश्न है। द्वितीय हरित क्रांति की आवश्यकता पर सीधे सीधे प्रश्न आते हैं। हरित क्रांति के जो सकारात्मक और नकारात्मक जो भी लाभ और हानियां जो रही उनकी चर्चा करने को आती है, है ना। तो ये सारी बातें जो है आती हैं। चलिए अब आप देखें कि आखिर हरित क्रांति के आधार, भारत में हरित क्रांति के आधार क्या रहे। हरित क्रांति के आधार क्या क्या रहे, जैसा कि आपने पहले भी देखा वही चीजें आप देखेंगे, इसमें आप समझेंगे क्या क्या चीजें हैं। तो सबसे पहले तो आपने देखा जो संकर प्रजातियां हैं, यानी उच्च उपज वाले जो बीज हैं, जो हाइब्रिड सीड आप कह सकते हैं, इसमें जो मुख्यतः है ये बहुत महत्वपूर्ण उच्च उपज वाले जो बीज रहे। अब जब उच्च उपज वाले बीज हैं तो इनको बड़े पैमाने पर सिंचाई की सुविधा चाहिए, क्योंकि कृत्रिम तरीके से जल ही उपलब्ध कराना पड़ेगा इतने बड़े पैमाने पर। सिंचाई का भारत की जब बात करें तो मानसून का समय निश्चित है, वो भी जून से लेकर सितंबर तक है, और वो भी क्या है, निश्चित नहीं है। मतलब निश्चित इन द सेंस कि निश्चित यह है कि जून से सितंबर तक का समय निश्चित है, लेकिन निश्चित ये नहीं है, अनिश्चित ये है कि आएगा भी कि नहीं आएगा, देर से आएगा, पहले चला जाएगा, वो भी बहुत निर्धारित नहीं है, है ना। तो सूखा पड़े, बाढ़ आ जाए, उसकी स्थितियां, और वर्ष भर नहीं है, वितरण एक समान नहीं है, वर्षा होती भी है तो एक जगह सब जगह एक समान नहीं होती है। तो ये सारी चीजें हैं। तो इसमें आप क्या कह सकते हैं, दूसरा सिंचाई की सुविधाओं का विस्तार, सिंचाई की सुविधाओं का विस्तार, सिंचाई की सुविधाओं का विस्तार। बड़े पैमाने पर इसमें रासायनिक उर्वरकों का प्रयोग, क्योंकि ऐसे बीजों को बड़े पैमाने पर यह चाहिए उर्वरक, रासायनिक उर्वरकों का प्रयोग। भारत में आप कहते हैं कि जो कृषि है उसमें एनपीके, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम का सामान्यतः कुछ मृदा को छोड़कर सामान्यतः कमी पाई जाती है। नाइट्रोजन तो अधिकतर मृदाओं में कम है भारत में, तो एनपीके का जो सही अनुपात है वो भी बहुत महत्वपूर्ण है, जिसको फोर, टू और वन के रेशियो में हम देखते हैं। हालांकि भारत में ये रेशियो क्या है, एग्जैक्ट नहीं है। एनपीके नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम, सही अनुपात क्या है, चार दो एक का, लेकिन भारत में वास्तविक ये अनुपात जो है वो आप देखते नहीं है। तो आप देखिए नाइट्रोजन का जो प्रयोग है वो सात से ज़्यादा है, सात से ज़्यादा है, तो वो रेशियो प्रॉपर नहीं है। तो रासायनिक उर्वरकों का प्रयोग जो है वो महत्वपूर्ण है, मायने रखता है। इसके अलावा खरपतवार नाशकों एवं कीटनाशकों का प्रयोग, खरपतवार नाशकों और कीटनाशकों का प्रयोग, इसको देखेंगे हम लोग, खरपतवार कीटनाशकों का प्रयोग। बड़े पैमाने पर कृषि यंत्रों का प्रयोग, कृषि यंत्रों का, कृषि यंत्रों का प्रयोग, जिसमें आप देखिए हार्वेस्टर से लेकर ट्रैक्टर, हार्वेस्टर, तमाम जो सीड, जो ड्रिलिंग, तमाम चीजें ऐसी हैं, जो तमाम जो सोविंग मशीनें हैं, जो तमाम बोए बोने वाली जो है बीज बोने वाले जो मशीनें हैं, तो उनका, क्योंकि उससे क्या होगी, दक्षता बढ़ेगी, उससे जो एफिशिएंसी है, आउटपुट जो है वो भी बढ़ेगा। तो कृषि यंत्रों का प्रयोग आप देखें। इसके अलावा आप देखें इस संदर्भ में आगे बढ़ते हुए और बहुत सारी चीजें, जैसे कृषि की आधारभूत सुविधाएं जो हैं वो बहुत महत्वपूर्ण हैं। कृषि में आधारभूत सुविधाओं का विकास, इसमें आप देखिए स्टोरेज से लेकर, जब हम आधारभूत सुविधाओं के विकास की बात करते हैं तो इसमें देखिए स्टोरेज से लेकर तमाम जो और सड़क वगैरह है वो भी सारी चीजें, कनेक्टिविटी, जो रूरल कनेक्टिविटी है, जो रूरल कनेक्टिविटी है उसमें लगातार विकास करना, सड़-, अच्छी सड़कों से गांवों को कनेक्ट करना ताकि सामग्री जो है आ, आ जा सके।
इसमें एक बहुत महत्वपूर्ण चीज देखिए क्या है, ग्रामीण विद्युतीकरण बहुत महत्वपूर्ण है। आप समझिएगा, इसमें ग्रामीण विद्युतीकरण आप देखिए, हालांकि जुड़ी इसी से है लेकिन इसको अलग से आप लिख सकते हैं। तो ग्रामीण विद्युतीकरण जो रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन है वो बहुत महत्वपूर्ण रहा। ग्रामीण विद्युतीकरण ये बहुत जरूरी है, क्योंकि जब तक विद्युतीकरण नहीं पर्याप्त होगा तब तक सिंचाई की सुविधाओं का विकास भी पर्याप्त रूप से नहीं हो सकता। तो ग्रामीण विद्युतीकरण इस संदर्भ में बहुत ही महत्वपूर्ण रहा, इसको भी आप देख सकते हैं। इसके अलावा आप देखें कि धीरे-धीरे आने वाले समय में और सारी चीजें जैसे जो सरकारी जो नीतियां थी, जो सरकारी नीतियां थी वो बहुत महत्वपूर्ण थी। जो खेतों के बड़े आकार थे वो भी बहुत महत्वपूर्ण थे, तो आप लिख लीजिए उसमें। और वही कारण था, अभी जब आपसे बात करेंगे पंजाब हरियाणा, तो वहां सक्सेसफुल या वहां आप कह लीजिए हरित क्रांति के जाने के पीछे खेतों के जो बड़े आकार हैं वो एक बहुत महत्वपूर्ण जो मुद्दा रहा। तो इसमें क्या है, जोतों के बड़े आकार, जोतों के बड़े आकार, जोतों के बड़े आकार इसके पीछे बहुत ही महत्वपूर्ण। इसके अलावा एक और चीज देखिए, किसानों की जो रिस्क टेकिंग कैपेसिटी है, अभी आप देखेंगे पंजाब हरियाणा में उनके पास पूंजी का आधार था, उनके पास रिस्क टेकिंग कैपेसिटीज थी, उनके पास रिस्क जोखिम मोल लेने की क्षमता थी। यहां आप देखिए जो लीक से हटकर नहीं चलने वाले हैं, जैसे आप पूर्वी उत्तर प्रदेश या बिहार इन सब की बात करें, इसमें कोई बुरा मानने की बात नहीं है, कोई इधर का हो तो जो हकीकत है उसको आप ध्यान से समझिए सुनिए। वहां रिस्क, और वहां रिस्क टेकिंग कैपेसिटी था भी इसलिए क्योंकि बड़े लैंड होल्डिंग्स थे, उनके पास पूंजी की उपलब्धता पूर्वी भारत की तुलना में ज्यादा थी, तो जाहिर सी बात है उनके लिए रिस्क लेना थोड़ा आसान था। फिर भी देखिए ये चीजें महत्वपूर्ण है। तो जोतों के बड़े आकार, तो किसानों, किसानों की जोखिम, किसानों की जोखिम मोल लेने की क्षमता, इसी को आप रिस्क टेकिंग कैपेसिटी कहते हैं, जोखिम मोल लेने की क्षमता, ये भी चीजें उसके पीछे देखिए बहुत महत्वपूर्ण। तो आप क्या-क्या देख रहे हैं, उच्च उपज वाले बीजों का प्रयोग, सिंचाई सुविधाओं का जब विस्तार होगा तो इसमें अपने आप नहर, नलकूप जो भी है इनका तेजी से विकास। 1974 में, 1974 में command area development programme CADP जिसको कहते हैं, कमांड एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत तमाम देखिए नहरों का विकास।
समय के साथ देखेंगे रासायनिक उर्वरक, खरपतवार नाशक, कीटनाशक, इनका बड़े पैमाने पर प्रयोग, कृषि यंत्रों का प्रयोग, कृषि में आधारभूत सुविधाओं जिसमें हमने कहा कि तमाम जो कनेक्टिविटी थी, सड़कें, विद्युतीकरण, उसी के साथ साथ स्टोरेज जो फैसिलिटीज थी उसको बढ़ाना, जोतों के बड़े आकार, जोतों के बड़े आकार, किसानों की जोखिम मोल लेने की क्षमता, ये सारी जो बातें थी आप देखिए। सरकारी जो नीतियां थी वो भी देखिए, सरकारी जो नीतियां थी उसमें भी बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है, सहायक सरकारी नीतियां, क्योंकि अगर पॉलिसीज ही अगर देखिए जहां भी है, अगर पॉलिसी सही नहीं रहेगी, जिन राज्यों में सही नहीं पॉलिसी थी वहां आप देखेंगे इस प्रकार की चीजें नहीं हो पाएंगी। तो सहायक सरकारी नीतियां भी इसमें बहुत महत्वपूर्ण जो पक्ष हैं उसको भी आपको समझने की आवश्यकता है, है ना। तो ये चीजें किस संदर्भ में जो बेसिस आप देखिए, जो चीजें आर एन डी वगैरह भी इसमें बहुत महत्वपूर्ण, रिसर्च एंड डेवलपमेंट जो प्रोग्राम जो आप कहते हैं, ठीक है, जो रिसर्च और डेवलपमेंट अनुसंधान विकास जो कार्यक्रम है, आईसीआर आप जानते हैं बहुत बड़े पैमाने पर अनुसंधान, कृषि से संदर्भित बात, कृषि में आर एन डी अनुसंधान एवं विकास जिसको आप आर एन डी कहते हैं, रिसर्च एंड डेवलपमेंट जो प्रोग्राम रिलेटेड टू agriculture जो कृषि से जुड़े हैं, जिसमें ICAR Indian Council of Agricultural Research की बहुत बड़ी भूमिका है। तमाम देखिए ऐसी परिस्थितियों में जो सूखारोधी बीजों के विकास से लेकर और भी जो कृषि सहायक जो चीजें हैं उनका विकास करना, तो ये सारी चीजें आप देखेंगे इस प्रकार से क्या है कि आधार, ये क्या है, आधार रही या आधार हैं कि जिनसे आप हरित क्रांति या कृषि उत्पादन को क्या है बढ़ा सकते हैं। तो ये बेसिस या आधार रहे जो आपने पॉइंट्स के माध्यम से समझा। अब जैसे मैंने कहा कि हरित क्रांति का क्षेत्र क्या रहा, अब आप देखें हरित क्रांति का क्षेत्र क्या रहा और क्यों वही रहा। जाहिर सी बात है वहां यही आधार, बड़ा सामान्य समझना बहुत आसान है। जब हम लोग आधार की बात कर रहे हैं इसका मतलब जितने आधारों की बात किया हम लोगों ने उसमें अधिकतर कारक जहां हरित क्रांति हुई जो क्षेत्र है यानी पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, इन जैसे क्षेत्रों में जाहिर सी बात है इसका क्या रहा होगा, लाभ इनको मिला होगा। तो हरित क्रांति के क्षेत्र की बात करेंगे, भारत के संदर्भ में हरित क्रांति, तो इसमें आप सीधे सीधे चले जाइए पश्चिमोत्तर भारत।
इसमें आप देखें तो मुख्यतः देखिए पंजाब, ये तो रहा सेंटर, इसके अलावा पंजाब के साथ साथ हरियाणा कंधे से कंधा मिलाकर ये चल रहा था, पंजाब हरियाणा। इसके साथ लाभ देखिए पश्चिमी उत्तर प्रदेश को भी मिला, ऐसा नहीं पश्चिमी जो है, पश्चिमी जो उत्तर प्रदेश, पश्चिमी जो उत्तर प्रदेश, इनको भी आप देखिए लाभ मिला जब हम लोग बात करते हैं। तो ये जो स्थिति है, ये वाला जो आप क्षेत्र देख रहे हैं, पंजाब, इधर हरियाणा, इधर यहां तक पश्चिमी उत्तर प्रदेश तक, तो पंजाब, हरियाणा, इधर आप पश्चिमी यूपी देख रहे हैं, इन क्षेत्रों को बाद में राजस्थान वगैरह तक इसका विस्तार हुआ। तो ये जो आपका एरिया था, ये जो एरिया था, यही क्या है पश्चिमोत्तर भारत। आप देखिए यही हरित क्रांति का गढ़ रहा शुरुआत में। यहां जैसे मैंने कहा ये वाला जो क्षेत्र आप देख रहे हैं इधर की तरफ, ये यूपी, बिहार, पश्चिम बंगाल, ये नेचुरल प्रोडक्टिविटी की बात करें तो यहां उत्पादकता, कृषि मृदा की उत्पादकता काफी बढ़िया है, मृदा उर्वर है काफी, लेकिन यहां वही समस्याएं, जो इधर समस्याएं थी काफी कुछ इधर नहीं थी। तो इसको आपको समझना है कि क्यों यहां चीजें बेहतर हुई। मतलब ये प्रश्न आता है कि जब कभी पूछा जाए, ध्यान से सुनिए ये प्रश्न, कि क्या कारण है कि हरित क्रांति, हरित क्रांति पूर्वी ये कृषि प्रधान, पूर्वी कृषि प्रधान क्षेत्र होने के, के बाद भी, पूरब में जो मृदा की उर्वरता के बाद भी वो खिसक कर यहां भारत के पश्चिमोत्तर भागों तक चली गई। तो उसका रीजन यही आप देखिए कि जो इधर है उसमें बहुत सारी चीजें इधर नहीं है। तो क्या इधर है वो समझना है, जो इधर नहीं था। तो यहां क्या है, एक तो खेतों के बड़े आकार, जोतों के बड़े आकार, ये सब क्या है, यही सारी बातें। इधर क्यों, क्यों हुआ इधर, तो क्या था इधर, आप देखिए वही सारी बातें जो मैंने आपसे डिस्कस किया है, वही सारी बातें। क्या कारण था, ये कारण क्या था, तो यहां क्या है, जोतों के बड़े आकार, जोतों के बड़े आकार थे इधर। इसके अलावा क्या था, किसानों की जोखिम मोल लेने की क्षमता, किसानों की जोखिम मोल लेने की क्षमता, जोखिम लेने की क्षमता, रिस्क टेकिंग कैपेसिटी की बात करेंगे, risk taking capacity of the farmers, ठीक। इसके अलावा क्यों लिया? क्योंकि जोतों के आकार बड़े हैं और साथ साथ पूंजी की उपलब्धता, तो इनके साथ किसानों के पास क्या है? पूंजी की उपलब्धता, पूंजी की उपलब्धता, ठीक है, पूंजी की उपलब्धता। साथ साथ इधर देखिए नहरों का पर्याप्त विकास, पूंजी की उपलब्धता, नहरों का पर्याप्त विकास, नहरों का पर्याप्त विकास। और जब नहरों का पर्याप्त विकास होगा तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब सिंचाई सुविधाएँ, सिंचाई सुविधाएँ। यहां जो सरकारी नीतियां रही वो भी सहायक रहीं, यहां जो सरकारी नीतियां रही वो भी सहायक रहीं। और इसके साथ साथ एक बात देखिए, सरकारी सहायक नीतियां, सरकारी सहायक नीतियां, और साथ साथ और भी चीजें हैं इनके पास। क्या और चीजें हैं इनके पास? यहां आप देखें कि पूर्वी जो ये वाला क्षेत्र है यह अधिक आपदा प्रभावित है, आपदा प्रभावित। आप देखिए यहां बाढ़ की संभावना, लैंडस्लाइड की संभावना, बाढ़ की मतलब खासकर बाढ़ की संभावना, सूखे की संभावना इधर ज्यादा है। बस फ्लक्चुएशन, वैसे तो सूखे की संभावना इधर ज्यादा है, कंफ्यूज मत होइएगा, मैं क्या कहना चाह रहा हूं वो समझिए। ये जो वाला एरिया है समझिएगा बहुत ध्यान से, यहां सिंचाई की सुविधा का विस्तार है, सिंचाई की सुविधा विस्तार इधर भी है, लेकिन इधर क्या है, वैसे भी आप देखें जैसे एक तो आपदा आप कह लीजिए, आपदा, तो आपदा में बाढ़ प्रभावित समस्या ज्यादा है, सबसे प्रमुख बाढ़ प्रभावित, सूखा की संभावना इधर ज्यादा है। लेकिन आप समझे कि अगर वैकल्पिक साधन इधर ज्यादा है, मेरी बात को एकदम क्लियरली समझिएगा, अगर वैकल्पिक साधन इधर ज्यादा है, सूखा प्राकृतिक रूप से इधर पड़ेगा, लेकिन वैकल्पिक साधन अगर इधर ज्यादा है तो उसका प्रभाव इतना नहीं पड़ेगा जितना यहां। जब आप पूरी तरह से मानसून पर निर्भर हैं तो आगे जब आप आपदा प्रबंधन पढ़ेंगे तो सूखा और जो बाढ़ है वो दोनों काफी कुछ हद तक मानसून से संबंधित है, है ना। तो इसका मतलब कि इधर वर्षा ज्यादा है लेकिन फिर भी प्रभाव जब पड़ेगा तो इधर की तरफ दोनों का प्रभाव ज्यादा है। इधर क्या है, वैकल्पिक साधन है तो वैसे भी कम वर्षा होती है, विकल्प पहले से है तो उसका प्रभाव इतना नहीं पड़ेगा। तो आप कह सकते हैं कि ये वाला क्षेत्र आपदा से कम प्रभावित। अभी हम इसकी बात कर रहे हैं कि क्यों ये क्षेत्र बेहतर है, तो आपदा से कम प्रभावित है ये। इधर चक्रवातों का भी प्रभाव उतना नहीं, तो आपदा से कम प्रभावित क्षेत्र है। जब आप तुलना करेंगे तो पूर्वी भारत की तुल, क्षेत्र में की तुलना में यह वाला क्षेत्र आपदा से कम प्रभावित क्षेत्र है, यह भी बहुत महत्वपूर्ण। और इसके साथ आप देखिए दिल्ली आसपास का क्षेत्र है, बड़े बाजार, ये भी मैं कहूंगा आप समझिएगा, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। यहां बेहतर आधारभूत सुविधाएं भी हैं, यहां कृषि की बेहतर आधारभूत सुविधाएं हैं, बेहतर आधारभूत सुविधाएं, इनके पास जो कृषि की बेहतर आधारभूत सुविधाएं थी, बड़े बाजार भी निकट थे, ये भी एक कारण था। दिल्ली खुद ही राजधानी है, बड़े बाजार से निकटता, तो बहुत सारे फैक्टर्स थे। और इधर की तरफ वही है कि छोटे आकार, इधर आपको लिखना होगा तो क्या लिखेंगे, पूर्वी भारत तरफ छोटे आकार, जोतों के छोटे आकार, जो यंत्रीकृत कृषि के लिए अनुकूल नहीं है। किसानों में क्या है, पूंजी का अभाव है, परंपरागत मानसिकता है, लीक से हटकर नहीं चलना जानते वो, परंपरागत मानसिकता है। निर्वाहक प्रकार वही बस जीवन यापन सब कुछ, गेहूं दलहन तिलहन चावल सब उत्पादन करते खाने जीने के लिए। किसानों की नीति, जो सरकारी नीतियां थी इधर की तरफ, वो भी उतनी क्या है, उतनी अट्रैक्टिव, उतनी क्या है, सपोर्टिव नहीं थी, है ना। आपदा से ज्यादा प्रभावित क्षेत्र था, चक्रवात, बाढ़, इन सबसे ज्यादा प्रभावित क्षेत्र है ये, तो वो भी एक बहुत प्रमुख समस्या, वो भी क्या है, एक बहुत प्रमुख समस्या। इंफ्रास्ट्रक्चर उतना ज्यादा बेहतर नहीं। तो ये सारे कारण थे कि इधर की तरफ क्या है ज्यादा, देखिए ये पश्चिमोत्तर भारत, ये हरित क्रांति वाला क्षेत्र जो है इधर की तरफ देखिए शिफ्ट हुआ, तो इसको आपने देखा। अब इसमें आप देखें हरित क्रांति का चरण क्या था, और शुरू में देखिए गेहूं की कृषि पर ही जो है सबसे ज्यादा जोर दिया गया। जो चरण था पहला, उसमें गेहूं की कृषि पर ही क्या है सबसे ज्यादा जोर दिया गया। तो फिर हम लोग किस पर बात करेंगे, आपने इन चीजों को देखा। अब इसके साथ साथ आप देखें कि चरण क्या रहे, हरित क्रांति के चरण क्या रहे, स्टेप्स क्या क्या, चरण मतलब आप समझिए कि चरण क्या रहे, फेजेस क्या क्या रहे, उसको हम लोग एक एक करके देखेंगे, आगे बढ़ेंगे। क्योंकि धीरे धीरे ऐसा नहीं, यहां से धीरे धीरे विस्तार हुआ, विकास हुआ, लेकिन यही हब बना। नुकसान भी देख रहे हैं वर्तमान में, फायदा भी देखेंगे। चलिए, तो ये क्षेत्र हो गया और कारण, हरित क्रांति का क्षेत्र भी हो गया और क्षेत्र के साथ साथ ये कारण है, रीजंस हैं, जो कारण है वो भी हो गए। अब आप देखिए हरित क्रांति के चरण की बात करेंगे तो सब कुछ आप देखेंगे, समझेंगे, बस आप पूरे मनोयोग से, पूरे मनोयोग से पूरी तरह से आप देखें, इसको देखते जाएं, समझते जाएं। तो भारत में हरित क्रांति के चरण की बात करेंगे, इसको हमने बांट दिया है कई चरणों में, जिसको आपके लिए आसानी होगी। तो भारत में भारत में हरित क्रांति के विभिन्न चरण क्या हैं, इन चरणों की चर्चा हम लोग करेंगे। चलिए देखते हैं। तो फेजेस क्या क्या रहे, ये फेजेस की बात है, फेजेस जो हैं उनकी बात करते हैं। चलिए देखिए, इसको कई चरणों में बांटकर हम देखेंगे, एक एक करके आप चलेंगे। पहला जो चरण है, जो फर्स्ट फेज है, इसको आप मान लीजिए उन्नीस सौ छाछठ से लेकर छाछठ सड़सठ, उन्नीस सौ छाछठ से लेकर उन्नीस सौ इक्यासी या अस्सी तक, तो उन्नीस सौ इक्यासी तक मान लेते हैं। ये पहला चरण 1966 यानी हरित क्रांति के प्रारंभ से लेकर एक प्रकार से उन्नीस सौ अस्सी इक्यासी तक, उन्नीस सौ अस्सी इक्यासी तक देखते जाइएगा, समझते जाइएगा। देखिए ये जो चरण था इसमें गेहूं की कृषि पर अधिक जोर दिया गया। यह मुख्यतः क्या है, गेहूं की कृषि पर, गेहूं की कृषि पर, इसमें गेहूं की कृषि पर ही मुख्यतः जोर दिया गया और इसीलिए इस चरण की कई बार आलोचना भी आप देखिए, केवल हरित क्रांति को केवल गेहूं की क्रांति से जोड़कर लोगों ने, आलोचकों ने कहा है तो केवल गेहूं की क्रांति है। हरित क्रांति का मतलब कृषि के और भी जो फसलें हैं उनमें भी उत्पादन में वृद्धि हो, तो ये तो केवल गेहूं की कृषि में केवल वृद्धि हो रही है। तो इसीलिए आप देखिए इसको कई बार आलोचकों द्वारा यह कहकर कि गेहूं की कृषि है केवल पर अधिक जोर दिया गया, केवल गेहूं की क्रांति है। लेकिन आप समझें कि यह बहुत फायदा हुआ। आप ये समझ लीजिए कि 1980 तक, उन्नीस सौ नाइनटीन सेवेंटी नाइन से एट्टी तक, उन्नीस सौ उन्यासी और 80 तक आप कह लीजिए, जो खाद्यान्न था अब आप उसमें देखें तो वो बढ़कर करीब 131 मिलियन टन हो गया, 131 मिलियन टन हो गया। और इसमें आप ये भी देखें कि जैसे जो पहले यानी हरित क्रांति से पहले जो गेहूं की उत्पादकता थी, गेहूं की उत्पादकता वो लगभग 856 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर के आसपास थी, यानी 850 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर के आसपास थी। इस चरण के अंत तक गेहूं की उत्पादकता बढ़कर लगभग 2200 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर हो गई। क्या बात कर रहे हैं कि इस चरण के अंत तक गेहूं की उत्पादकता बढ़कर लगभग 2200 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर हो गई। तो ये जो है बहुत ही महत्वपूर्ण ये चरण रहा।
यानी गेहूं के उत्पादन में लगभग ढाई गुना की वृद्धि आप कह लें। क्या कह सकते हैं, गेहूं की उत्पादकता में, उत्पादकता की बात कर रहे हैं, प्रति हेक्टेयर उपज का मतलब उत्पादकता, और कुल जो उत्पादन कितना टन कितना क्या हुआ वो उत्पादन हो गया। तो इसका मतलब आप क्या कह सकते हैं कि गेहूं की उत्पादकता में लगभग ढाई गुना की वृद्धि, और यह बहुत महत्वपूर्ण था, यह बहुत ही महत्वपूर्ण था। इससे क्या हुआ, सबसे बड़ी बात तो आप देखिए कि जो निर्भरता थी हमारी खाद्यान्न पर अमेरिका जैसे देशों से जो हम आयात करते थे वो एकदम कम हुई। भारत खासकर गेहूं में क्या हुआ, आत्मनिर्भर हुआ। भारत गेहूं की कृषि में क्या है, आत्मनिर्भर हुआ, और हमें अब बाहर से मंगाने की आवश्यकता नहीं थी। तो लोगों तक जो है रोटी या कह लीजिए निवाला पहुंचने लगा। ये बहुत महत्वपूर्ण, ये बहुत ही महत्वपूर्ण। वैसे भारत में प्रमुख खाद्यान्न फसल आप जानते हैं, सबसे प्रमुख वो चावल है, दूसरे नंबर पर गेहूं है। तो ये महत्वपूर्ण है, इसको आप देखिए। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट रहा ये सारी। और इसमें वही है जो आपको पहले बताया कि गेहूं में उच्च उपज हाई यील्डिंग जो वैरायटीज हैं उनका उपयोग, और जितने आपको इनपुट्स बताए थे, जब इनपुट्स कहें तो वही सारी बातें आपके दिमाग में आनी चाहिए, उसका प्रयोग किया गया और इसका लाभ आपको दिखेगा। तो ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद देखिए जो द्वितीय चरण है, सेकेंड जो फेज है, इसको आर्द्र कृषि से, वेट agriculture से या ह्यूमिड agriculture से प्रेरित किया गया। ये आर्द्र कृषि से प्रेरित था। ये वाला जो समय था ये था 1981 से 1991 वाला समय। कहीं कहीं आप 1995 भी देखते हैं, वो डिवीजन है लोगों का, थोड़ा सा उसमें आगे पीछे कोई आधार मानकर, तो उसके लिए हमने एक दशक माना है इसमें, इसलिए उसमें कोई अंतर नहीं है। 1981 टू 1991 एक दशक का समय ये माना है हमने। कहीं कहीं हमने कहा 1980 से इक्यासी से लेकर ये उन्नीस सौ पंचानवे तक माना गया है, तो उससे आप भ्रमित नहीं होंगे। ये जो चरण था दूसरा, ये मैंने क्या कहा, आर्द्र कृषि से प्रेरित था। आर्द्र कृषि पर, और जब आर्द्र कृषि पर अधिक जोर की बात करते हैं तो इसमें मुख्यतः आप क्या कहते हैं, चावल। इसका मतलब चावल पर अधिक जोर की बात की जाती।
चावल पर अधिक जोर देने की बात की जाती है। और इसमें देखें कि तेजी से विस्तार भारत के पश्चिम पश्चिम बंगाल पश्चिम बंगाल आप जानते हैं उसमें कई सारे क्षेत्र हैं जहां वर्ष भर चावल की खेती, अमन, औस, बोरो कई प्रकार के हैं। तो उस समय की बात आप देखें, इस चरण की बात हम लोग कर रहे हैं, इस दशक की बात कर रहे हैं कि पश्चिम बंगाल, पूर्वी उत्तर प्रदेश, आप देखिए बिहार के तमाम सारे क्षेत्र, और उसके अलावा कृष्णा, जो कृष्णा गोदावरी जो बेसिन थी, केजी बेसिन के भी कुछ क्षेत्रों में, यानी जो चावल की कृषि थी उसका विस्तार जो है, खासकर जो पूर्वी कोस्ट है भारत में, जब आप पूर्वी कोस्ट की बात करते हैं, भारत में जो पूर्वी तटीय जो क्षेत्रों की बात करते हैं, ईस्टर्न कोस्ट की, वो मुख्यतः चावल प्रधान है, क्योंकि वहां सब 100 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा, चावल के लिए मिनिमम वर्षा 100 सेंटीमीटर से अधिक होनी चाहिए, तो 100 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा और साथ साथ उच्च तापमान भी है, तो हॉट एंड ह्यूमिड जो कंडीशंस हैं, यानी गर्म और आर्द्र जो दशाएं हैं, वो चावल की कृषि के काफी अनुकूल हैं। तो पूर्वी भारत में और तटीय कोस्टल जो पूर्वी तटीय जो क्षेत्र हैं, पूर्वी तटीय, I am talking about the eastern coastal areas, वो क्या है, they they are the suitable places for the rice या पैडी कल्टीवेशन, तो उसके लिए ज्यादा महत्वपूर्ण है, तो इसमें जोर दिया गया। और आप देखें इस चरण के अंत तक, आप देखिए इस चरण के अंत तक, अंत तक चावल की जो उत्पादकता है, प्रोडक्टिविटी, चावल की उत्पादकता की बात कर रहे हैं, प्रति हेक्टेयर प्रति हेक्टेयर उपज उत्पादकता बढ़कर लगभग 1900 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, 1900 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, 1900 केजी प्रति हेक्टेयर, प्रति हेक्टेयर, ये अच्छा लिख लीजिए, प्रति हेक्टेयर हो गई। ठीक, इससे पहले ये भी बहुत ज्यादा नहीं थी, 900 के आसपास थी, तो लगभग लगभग 900 समथिंग थी, तो लगभग दोगुने की वृद्धि इसमें भी हुई। चावल गेहूं कितनी नहीं हुई, लेकिन इसमें क्योंकि चावल पहले से ही उत्पादन कंपेरेटिवली गेहूं की तुलना में ठीक था उत्पादकता, लेकिन यहां बढ़कर आप देखिए ये तो उत्पादकता बढ़कर आप देखिए इतना हुआ, इसको आप देखते हैं आर्द्र कृषि, तो ये विस्तार अब यानी लगातार देखिए गेहूं से आगे हटकर चावल और उसके साथ साथ क्षेत्रों का भी विस्तार हो रहा है। इससे पूर्वी तटीय क्षेत्र सहित पूर्वी भारत में भी आप देखिए इसका विस्तार हो रहा है, तो ये इंपॉर्टेंट। इसके बाद आगे चलेंगे, आप तीसरे चरण पर चलेंगे, चलते चलिए थर्ड जो स्टेप्स है, जो तीसरा चरण है उसकी बात करेंगे।
जो थर्ड फेज है, ये आप लें इसको कि ये उन्नीस सौ इक्यानवे से करीब 2002 तक मान लीजिए, 2002 तक इसलिए क्योंकि इसके बाद आप देखिए यहीं से 2002 से दसवीं पंचवर्षीय योजना शुरू हुई और वर्ष 2000 में जो नई कृषि नीति लाई गई उस कृषि नीति का प्रभाव दसवीं पंचवर्षीय योजना जो 2002 से 2007 तक चली उसमें काफी महत्वपूर्ण। अब आप देखिए यहां पंचवर्षीय योजनाओं की भी बात हो रही है, सीधा सीधा आप इकोनॉमी के तमाम सारे टॉपिक को आप इसमें इन्वॉल्व देख रहे हैं। तो ज्योग्राफिकल पर्सपेक्टिव आप देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, यानी ये दोनों चीजें हैं, इसके साथ आर्थिक पक्ष आप देख ही रहे हैं। That's why I am saying that this is this is totally interdisciplinary topic, ये बड़ा अंतर्विषयी है ये, है ना। तो इसको आप देखें, इसमें आपको अर्थव्यवस्था में भी काफी लाभ होगा। तो तीसरा जो चरण है ये आप देख रहे हैं उन्नीस सौ इक्यानवे से 2002 तक, और इसमें आप देखिए शुष्क कृषि विकास जो है, ड्राई लैंड जो है, शुष्क भूमि कृषि विकास, इसमें शुष्क कृषि भूमि विकास पर काफी जो है बल दिया गया। क्या किस पर बल दिया गया? इसमें मैंने कहा शुष्क कृषि, जो शुष्क कृषि भूमियां हैं उनके विकास पर दिया, बल दिया गया। तो ड्राई लैंड जो एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट की बात आप करेंगे, इसमें जो ड्राई एग्रीकल्चरल लैंड है, जो ड्राई लैंड है उनको, उनके जो है डेवलपमेंट पर, तो इसको आप ड्राई लैंड agriculture लैंड कह सकते हैं, इसको आप शुष्क भूमि या ड्राई लैंड agricultural development programmes भी कह सकते हैं। ठीक है, तो शुष्क कृषि भूमियों में काफी जो है विकास पर बल दिया गया। तीसरे जो आप देख रहे हैं, तीसरा चरण की बात मैं कर रहा हूं, तीसरे चरण की, क्योंकि भारत में लगभग दो तिहाई क्षेत्र आप देखें वो पूरी तरह से रेन फेड agriculture है, यानी कृषि, कृषि जो कृषिधीन जिसको कृषि बोलते हैं, यानी आप ये कह लें कि उसमें कृषि के लिए जल की जो आवश्यकता है वो वर्षा के जल से उसकी आपूर्ति होती है, वर्षा के जल से। तो इस प्रकार से वर्षाधीन जो क्षेत्र हैं, जो रेनफेड रीजन्स हैं, जो शुष्क कृषि भूमियां हैं, जहां सिंचाई की सुविधाओं का पर्याप्त विकास नहीं है, जो मानसून या वर्षा के जल पर ही अधिकतर निर्भर हैं, उन क्षेत्रों में जब तक, क्योंकि ऐसे दो तिहाई क्षेत्र ऐसे ही है, तो जब तक उन पे, उनमें कृषि का विकास नहीं होगा तब तक जाहिर सी बात है भारत में हरित क्रांति का क्या है प्रसार या उतना विस्तार उस ढंग से नहीं हो पाएगा। तो आप देखें ऐसी चीजों के लिए ऐसे इसके विस्तार के लिए बहुत सारे प्रोग्राम्स, बहुत सारे प्रोग्राम्स जो हैं वो महत्वपूर्ण हैं, ज़रूरी हैं। इसमें आप देखिए drought prone area development programme जैसी जो चीज़ें हैं, ड्रॉट प्रॉन जो सूखा प्रवण क्षेत्र विकास, drought prone area development programme, क्या कहते हैं, drought prone area development programme, सूखा प्रवण क्षेत्र विकास जो कार्यक्रम है वो बहुत ज़्यादा इसमें लाभदायक सिद्ध हुए, है ना। और इसमें आप देखिए कि तमाम दलहन तिलहन इन सब चीज़ों में क्या हुआ, दलहनी फसलों तिलहनी, क्योंकि शुष्क भूमियों में क्या है दलहन, जहां कम जल की उपलब्धता है वहां दलहन तिलहन पर क्या है अधिक बल दिया जा रहा है। तो दलहन तिलहन कॉटन कह लीजिए ऐसे, यानी इस चरण में आप देखिए, इस चरण में दलहन तिलहन कपास कपास की कृषि में भी की कृषि में भी जो हाइब्रिड सीड हैं, संकर बीज में भी संकर बीजों संकर बीजों के प्रयोग पर बल दिया गया, संकर बीजों के प्रयोग पर संकर बीजों के प्रयोग पर बल दिया गया, संकर बीजों के प्रयोग पर बल दिया गया। तो ये बहुत महत्वपूर्ण, ये बहुत ही क्या है इंपॉर्टेंट है, इसको आप समझें। तो इस प्रकार से आप इसको देख सकते हैं कि क्योंकि ऐसे चीजों में जब तक हाइब्रिड सीड का प्रयोग हम इस पर नहीं करेंगे जो कम जल वाले क्षेत्रों में उपजती हैं, तब तक जो है हमारा प्रोडक्शन विस्तार नहीं हो, तब तक हमारी सभी फसलों तक पहुंच भी नहीं होगी। क्योंकि दलहनी जो है आप फसलें देखिए वो प्रोटीन का प्रमुख स्रोत है भारत में, ये प्रोटीन का प्रमुख स्रोत है भारत में। तिलहन बहुत सारे आप देखिए तिलहनों की आवश्यकता हर चीज में पड़ती है। तो इस प्रकार से आप कपास एक प्रमुख जो है, कपास एक प्रमुख व्यावसायिक कह लीजिए कि फसल है जो पूरी तरह से सूती वस्त्र उद्योग उस पर निर्भर करता है और भारत का प्रमुख उद्योग है सूती वस्त्र उद्योग। तो इस प्रकार से इनके साथ साथ यानी खाद्यान्न के साथ साथ आप कह लीजिए इस प्रकार की फसलों में, जैसे कपास जैसी फसलों में जब हम प्रयोग करते हैं हाइब्रिड सीड का, तो उससे हमारा जो औद्योगिक उत्पादन है वो भी बढ़ेगा। हमने कहा कि क्योंकि कच्चा माल है कपास सूती वस्त्र उद्योग के लिए, तो इन चीजों में भी विस्तार होगा। और इसके विस्तार के साथ साथ हरित क्रांति जो था उसका विस्तार भारत के लगभग दो तिहाई राज्यों में हो सका। यानी इस चरण तक आते आते हरित क्रांति का विस्तार जो है वो भारत के दो तिहाई राज्यों तक हो सका। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ये क्या है, बहुत ही महत्वपूर्ण बात है जिसको समझने की आवश्यकता है।
क्लियर है? तो ऐसे इन चीजों को विस्तार से एक एक करके देखें। अब देखिए क्या हुआ, जैसा मैंने कहा अगर आप चौथे चरण की बात करें, जो चौथा चरण है उसकी बात करें, तो फोर्थ जो चरण है, स्टेप है, चौथा चरण की बात करें, ये फोर्थ फेज है, फोर्थ फेज ये आप लें 2002 से 2007 तक इसको कह सकते हैं, या यही दसवीं पंचवर्षीय योजना आप देखिए, यही क्या है, दसवीं पंचवर्षीय योजना, दसवीं पंचवर्षीय योजना, टेंथ फाइव ईयर, क्योंकि 2002 से 2007 तक दसवीं पंचवर्षीय योजना चली। अब इसमें समझिए, इसमें क्या देखिए, यहां तक आते आते दसवीं पंचवर्षीय योजना तक आते आते कृषि के विविधीकरण पर जो अत्यधिक जो बल देने की बात की जाने लगी, कृषि से एलाइड जो सेक्टर्स हैं, जो एग्रीकल्चरल एलाइड रीजन्स हैं, जो कृषि संबंधित क्षेत्र हैं, उनके विकास पर बल देने की बात की जाने लगी। समझिएगा इसमें हुआ क्या कि वर्ष 2000 में, वर्ष 2000 में, 2000 में नई कृषि नीति, नई कृषि नीति में, नई कृषि नीति में कृषि के विविधीकरण पर बल दिया गया, कृषि के विविधीकरण पर बल दिया गया। ठीक है, 2000 में मैंने कहा नई कृषि नीति आई, उसमें कृषि के विविधीकरण पर बल दिया गया और उसका इंपैक्ट आपको दसवीं पंचवर्षीय योजना में दिखेगा। तो दसवीं पंचवर्षीय योजना में क्या हुआ, ये जो आप देख रहे हैं इसी को देखिए, इसमें क्या हुआ दसवीं पंचवर्षीय योजना में कि कृषि हरित क्रांति की जगह इंद्रधनुषी क्रांति का विचार लाया गया। इसमें इंद्रधनुषी क्रांति, इंद्रधनुषी, इंद्रधनुषी क्रांति का विचार, जिसको आप रेनबो रिवॉल्यूशन कहते हैं, रेनबो रिवॉल्यूशन कहते हैं आप, और ये मुख्यतः क्या था, इसका उद्देश्य क्या था? कृषि का विविधीकरण। उद्देश्य क्या था? कृषि का कृषि का विविधीकरण। इसका उद्देश्य था कृषि का विविधीकरण। अब आप देखिए इसमें क्या हुआ कि जैसे इंद्रधनुषी सात रंग होते हैं ना इंद्रधनुष में, तो केवल हरित क्रांति के साथ अब उसमें अलग, क्योंकि यह माना जाने लगा कि तब तक तमाम सारी समस्याएं भी आने लगी और ये देखा गया कि जब तक किसानों को ऋण की समस्या थी, पूंजी का जो तमाम अभाव था, है ना, वो एक वेट करता था किसान पूरे सीजन भर, और उसमें भी अगर मान लीजिए कोई आपदा आ गई तो पता लगा फसल नुकसान हो जा रहा है। बहुत सारे ऐसे क्षेत्र थे जहां कृषि के विकास की संभावना उतनी नहीं थी जितनी होनी चाहिए, तो उसका सदुपयोग कैसे करें, तो एक एक मल्टी डायमेंशनल वे में सोचा गया और कहा गया कि कृषि के साथ साथ जैसे आप देखिए दुग्ध उत्पादन को बढ़ाना, तिलहन के उत्पादन को बढ़ाना, जो मांस और टमाटर जैसे उत्पादन है उनको लगातार उसको बढ़ाना, जो मत्स्य पालन है उसमें बढ़ाना, तमाम पोल्ट्री वगैरह जो अंडा उत्पाद है उसको बढ़ाना। तो इससे क्या हो गया कि किसानों को आय का एक अतिरिक्त स्रोत भी मिलेगा। जहां कृषि योग्य भूमियां नहीं है वहां इस प्रकार के व्यवसाय लगाए जा सकते हैं। इनसे क्या है, पोषणीयता या न्यूट्रिशनल जो वैल्यू है, जैसे आप अंडा देखिए, दूध देखिए, मांस देखिए, इनसे क्या है कि न्यूट्रिशनल वैल्यू भी बेहतर होगी, पोषक जो पोषण पोषण जो स्तर है वो भी लोगों का सुधरेगा, इनकम का एक अतिरिक्त जनरेट सोर्स सोर्स जो है सोर्स या स्रोत कह लीजिए जनरेट होगा, उससे वो पूंजी को अपने किस खेती में भी लगा पाएंगे, ऋण पर जो उनकी निर्भरता है वो कम होगी, खुशहाली बढ़ेगी, और ये बहुत मतलब और वाकई इसका प्रभाव पड़ा भी। तो इस वजह से इन धनुषी क्रांति का जो विचार था इसमें आप देखिए कई सारी चीजें, हरित क्रांति से आप देखिए आगे हटते हुए इसमें जैसे आप देखिए श्वेत क्रांति, श्वेत क्रांति। अब श्वेत क्रांति का विचार 1970 से ही आप देखिए चल रहा था। इसके वर्गीस कुरियन, वर्गीस कुरियन इसके जो जनक माने जाते हैं, वर्गीस कुरियन। लेकिन यहां मैंने कहा कि इस विचार को जोड़ा गया, तो ऐसा नहीं कि यहीं से स्टार्ट हुआ ये, इससे पहले से था, लेकिन यहां जोड़ा गया। ये एक प्रकार से कह लीजिए धनुषी क्रांति में कि ये चीजें इसमें क्या है, लगातार इसको इसमें बढ़ावा दिया जाएगा। तो श्वेत क्रांति का मतलब क्या है, इससे संबंधित है दुग्ध उत्पादन से, दुग्ध उत्पादन से संबंधित। आप देखिए नीली क्रांति मत्स्य पालन से, मत्स्य पालन से। इसमें आप देखिए लाल क्रांति, इसमें मांस और टमाटर, मांस और टमाटर, पीली क्रांति तिलहन से, तिलहन उत्पादन से, भूरी क्रांति, बिना उर्वरकों के बड़ी उपज या कृषि का उद्धार नहीं होगा तो उर्वरक उत्पादन, उर्वरक जो उत्पादन था उसमें लगातार वृद्धि करने की बात की गई। इसमें आप देखिए गुलाबी क्रांति, तो झींगा पालन, खासकर उधर देखिए आप जो पूर्वी कोस्टल एरियाज था वहां बहुत इसका लाभ हुआ, आंध्र प्रदेश वगैरह में झींगा पालन, झींगा पालन है ना। तो श्वेत क्रांति, नीली, लाल, पीली, भूरी, देखिए सब रंग। फिर उसके बाद फिर रजत क्रांति, रजत क्रांति, यहां आप देखें तो अंडा मुर्गी पालन, इसी को आप कह लेंगे अंडा उत्पादन। तो आप देख सकते हैं इस प्रकार से ये सारी चीजें, श्वेत क्रांति, नीली क्रांति, लाल, पीली, गुलाबी, रजत, इस प्रकार से कैसे मॉडिफिकेशन देखिए कैसे क्या है विविधीकरण हुआ और यहां से किसानों को लाभ हुआ, इनकम के सोर्स जो है, सोर्स जो है जनरेट हुआ, उसमें लगातार स्रोत आया। उनके पास जो ऋण की समस्या थी वो काफी कमी आई, क्योंकि उनके पास जब खुद ही एक इनकम जनरेट होगा तो ये बेहतर चीजें रहेंगी, है ना। तमाम जो, जो किस फार्मर्स जो सुसाइड था टेंडेंसी, उसमें काफी कमी आई। तो ये एक बहुत बड़ा विविधीकरण था, ये बहुत महत्वपूर्ण। बाद में उसमें देखिए कई सारी चीजें और जोड़ दी गई, जैसे आप देखिए गोल क्रांति की बात की जाती, बाद में इसमें कई सारी चीजें जोड़ी गई, जैसे गोल क्रांति वो आलू उत्पादन से संबंधित था, गोल्डन रेवोल्यूशन जिसको आप सुनहरी क्रांति कहते हैं, गोल्डन रेवोल्यूशन जिसको सुनहरी क्रांति कहते हैं, जिसमें फल और सब्जियों का उत्पादन जोड़ दिया गया। तो जितना ज्यादा से ज्यादा मॉडिफिकेशन किया गया उतना ही किसानों के लिए हमारा बेनिफिशियल ये रहा, है ना। तो गोल क्रांति इसमें आगे जोड़ लीजिए, गोल क्रांति आलू के लिए, गोल्डन रेवोल्यूशन फल और सब्जियों का उत्पादन। इस प्रकार से ये जो विस्तार हुआ, आप देखें कि इससे न्यूट्रिशनल वैल्यू भी बेहतर हुई, किसानों के इनकम के स्रोत भी जनरेट हुए और उनका क्या है बहुत लाभ हुआ। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट एक स्टेप है, यहां तक आपने देखा, ये बहुत ही एक इंपॉर्टेंट जो है स्टेप यहां तक, ठीक है। तो इतनी चीजें आप ध्यान में रखिए।
अब इसके बाद जो आगे की बात होगी वो बात होगी कि ग्यारहवीं जो पंचवर्षीय योजना थी, जो आप देखें 2007 से 2012 तक चली, उसमें कैसे सतत और संपोषणीय कृषि विकास पर बल दिया गया, सस्टेनेबल एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट पर कैसे बल दिया गया, कैसे यहां तक हरित क्रांति के लाभ के साथ साथ उसके नुकसान भी जो है वो भी परिलक्षित होने लगे। ठीक है, कैसे द्वितीय हरित क्रांति की आवश्यकता पर बल दिया जा रहा है। BGREI bringing green revolution to eastern India, ये प्रोग्राम या कार्यक्रम क्या है। तो यहां से आगे हम लोग एक एक करके उन चीजों को भी क्या है देखेंगे कि क्या आवश्यकता महसूस हो रही है अभी, और इसके साथ साथ क्या हानियां हैं और क्या लाभ हैं, इन पर भी जो है हम लोग चर्चा आगे अब करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हरित क्रांति से लाभ की बात करते हैं। तो भारत को क्या-क्या लाभ हुआ हरित क्रांति से, इसमें आप देखें, भारत खाद्यान्नों में आत्मनिर्भर हुआ। सबसे बड़ी बात कि भारत, भारत के संदर्भ में ही चर्चा कर रहे हैं हम लोग, खाद्यान्नों में आत्मनिर्भर आत्मनिर्भर हुआ। यानी जो आप देखें कि बाहर से जो हम निर्यात आयात करते थे, मतलब बाहर से जो हम मंगाते थे, जो हम आयात करते थे, उसमें क्या है वो चीज़ समाप्त हुई, जिसका हमने आपको जिक्र किया था कि अमेरिका ने गेहूं का निर्यात भी भारत को करने से मना कर दिया। उनके संदर्भ में निर्यात, हमारे संदर्भ में वही हम मंगाते हैं तो आयात। तो ये आप देखिए, तो भारत खाद्यान्नों में आत्मनिर्भर हुआ। सबसे बड़ी बात थी, सबसे महत्वपूर्ण बात थी कि भारत खाद्यान्नों के संदर्भ में क्या हो गया, आत्मनिर्भर हुआ। और इससे हमारी विदेशी मुद्रा जो बचत है, भंडार है, बचत है जो, वो भी बचत, और जो जलालत कह लीजिए कि झेलने की नौबत थी, उससे भी कहीं ना कहीं जो है हमको, हम उससे भी बचे। तो <clears throat> भारत खाद्यान्नों में आत्मनिर्भर हुआ, ये बहुत महत्वपूर्ण। इसके साथ आप देखिए भारतीय कृषि में व्यावसायिकता का प्रवेश हुआ, जो हम लोगों ने बात की थी, भारत कृषि, भारतीय कृषि एक निर्वाहक प्रकार की कृषि, उसमें कहीं ना कहीं क्या है, उसमें कहीं ना कहीं कि भारतीय कृषि में आप देखें तो भारतीय कृषि में आप देखें कहीं ना कहीं क्या हुआ कि उसमें व्यावसायिकता का प्रवेश हुआ। भारतीय कृषि में व्यावसायिकता का प्रवेश हुआ। भारतीय कृषि में व्यावसायिकता का प्रवेश हुआ। जो मैकेनाइज्ड फार्मिंग थी, यानी यंत्रीकृत कृषि, जो यंत्रों का जो प्रवेश था, जो था वो लगातार उपयोग लगातार बढ़ने लगा। तो भारतीय कृषि में व्यावसायिकता का प्रवेश हुआ। इसके साथ ही आप इसी से जोड़कर कह सकते हैं कि भारतीय कृषि में नवाचारों का प्रारंभ हुआ। जो इनोवेशन थे, नवाचारों का प्रवेश, नवाचारों का प्रवेश, इनोवेटिव आइडियाज इंप्लीमेंट किए जाने लगे। नए नए जो आइडियाज थे, जहां हम केवल परंपरागत प्रकार के थे कृषि में, वहां हमने थोड़ा थोड़ा नवाचारों को भी क्या है इंप्लीमेंट करना स्टार्ट किया। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है, नवाचारों का प्रवेश हुआ भारतीय कृषि में। अब आप देखें कि किसानों की आय में आय में काफी ज्यादा क्या है लाभ हुआ। तो किसानों किसानों की आय में वृद्धि, जो आमदनी है, लाभ है किसानों की, वो जो है उसमें वृद्धि हुई। हालांकि अभी आगे आप देखेंगे कि वृद्धि या लाभ सब तक नहीं पहुंचा तो वो नकारात्मक में आ जाएगा। अभी हम सकारात्मक पक्ष की चर्चा कर रहे हैं। तो आप ये देख सकते हैं भारत खाद्यान्नों में आत्मनिर्भर हुआ। अब उसी से आप जोड़कर अगर चर्चा करेंगे तो जैसे मैंने कहा कि जब जो भारत को जो आयात करता था वो पूरी तरह से आप देखिए अपना आयात पर जो निर्भरता थी वो समाप्त हुई। कृषि में व्यावसायिकता का प्रवेश हुआ, नवाचारों का प्रवेश हुआ, किसानों की आय में वृद्धि हुई। इसके साथ आप देखें कि जो कृषि संबंधित उद्योग था उसमें बहुत तेजी से, जैसे बताया था हमने कि आप चाहे मशीनरी उद्योग की बात करें, चाहे आप उर्वरक उद्योग की बात करें, उसमें बहुत वृद्धि हुई। तो कृषि संबंधित कृषि संबंधी उद्योगों का तीव्र विकास हुआ। कृषि संबंधी उद्योगों का तीव्र विकास हुआ, यह बहुत महत्वपूर्ण बात थी। ठीक है, इसके साथ आप देखें कि भारतीय कृषि के संदर्भ में लगातार नए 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 जो है आप देखिए रिसर्च और डेवलपमेंट, जो अनुसंधान और विकास थे वो भी लगातार बढ़े। तो आप उसमें भी कह सकते हैं कृषि में जो R and D research and development था उसमें बहुत वृद्धि हुई। कृषि क्षेत्र में अनुसंधान और विकास में तेजी। हालांकि इसको आप इनोवेशन से जोड़ सकते हैं, लेकिन इसको आप लिख भी सकते हैं, बाकी इनोवेशन से जोड़ सकते हैं। कृषि क्षेत्र में अनुसंधान अनुसंधान और विकास में तेजी, कृषि क्षेत्र में आधारभूत सुविधाओं में तेजी से वृद्धि हुई, कृषि क्षेत्र में आधारभूत सुविधाओं में वृद्धि हुई, आधारभूत सुविधाओं में वृद्धि हुई। तो इस प्रकार से आप देखें, खाद्यान्न निर्भरता से लेकर व्यावसायिकता का प्रवेश, नवाचारों का प्रवेश, किसानों की आय में वृद्धि, आमदनी में वृद्धि, कृषि संबंधी उद्योगों का तीव्र विकास, और जब तीव्र विकास होगा तो उससे रोजगार, उससे रोजगार की प्राप्ति जो थी वो भी पहले की तुलना में बढ़ेगी। इसके साथ साथ जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट जो वर्क्स हैं, इसमें ICAR Indian Council of Agricultural Research जिसकी बात करते हैं आप, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है। उसमें लगातार आप देखिए सूखारोधी बीजों से लेकर वर्तमान में आप देखें तो उसी का विस्तार है कि अब जलवायु परिवर्तन का जो प्रभाव पड़ रहा है कृषि पर, उससे बचने के लिए, ठीक है, उससे बचने के लिए ऐसे बीजों का जो है लगातार विकास किया जा रहा है। तो ये सारी चीज़ें आधारभूत सुविधाओं में वृद्धि, ये आपके हरित क्रांति से जो लाभ है, भारत में जो हरित क्रांति से जो लाभ है वो आप देख सकते हैं इस प्रकार से आप इस संदर्भों में, ठीक है ना। और इसी के अंतर्गत बहुत सारी आप जो संबंधित व्याख्या है वो आप कर सकते हैं। तो ये तो क्या है पॉजिटिव जो साइड, ये जो पॉजिटिव साइड है, जो सकारात्मक पक्ष है वो। अब आइए देखते हैं कि आखिर हानियां क्या-क्या हुई, केवल लाभ ही नहीं था, हानियां क्या-क्या इससे हुई उसको भी आइए देखते हैं और समझते हैं। आइए, तो हरित क्रांति के नकारात्मक प्रभाव, हरित क्रांति के नकारात्मक प्रभाव क्या-क्या पड़े उसको देखिए। अब दूसरा पक्ष है, जो दूसरा पहलू उसको समझते हैं। तो जैसे अभी बात कर रहे थे हम लोग, किसानों को लाभ हुआ, तो सभी किसानों को लाभ नहीं हुआ।
है ना। उसमें जो बड़े किसान थे, जैसे हम लोगों ने कहा जो छोटे लैंड होल्डिंग्स वाले थे, शुरू में भी देख रहे थे, उनको लाभ नहीं हुआ। जो सीमांत कृषक थे जिनके पास छोटी जोत भूमियां थीं, उनको लाभ नहीं हुआ। तो इसका मतलब क्या है कि किसानों में क्या है, काफी जो है असमानता बढ़ी, कुछ को लाभ मिला, कुछ को लाभ नहीं मिला। तो आप इसमें क्या कहेंगे कि हरित क्रांति का लाभ सभी किसानों को एक समान लाभ प्राप्त नहीं हुआ, ठीक है। केवल इसमें आप कह सकते हैं केवल बड़े किसानों को ही, केवल बड़े किसानों को ही इसका लाभ प्राप्त हुआ, इसका लाभ प्राप्त हुआ या इसका लाभ मिला। मिला। इसमें कह सकते हैं अतः सामाजिक असमानता, अतः सामाजिक सामाजिक असमानता में वृद्धि हुई, सामाजिक असमानता में वृद्धि हुई। ध्यान दीजिएगा, सामाजिक असमानता में वृद्धि हुई। इसके अलावा देखिए रीजनल यानी सोशल जो है डिस्पैरिटी बढ़ी, इसके अलावा रीजनल डिस्पैरिटी भी बढ़ी। सुनते जाइएगा, समझते जाइएगा। रीजनल डिस्पैरिटी, सामाजिक जो है विषमता के साथ साथ क्या क्षेत्रीय विषमता में वृद्धि हुई। देखिएगा, समझाते हैं आपको। क्षेत्रीय विषमता, क्षेत्रीय विषमता में वृद्धि, रीजनल डिस्पैरिटी। क्योंकि आपने जैसे देखा कुछ ही क्षेत्रों का विकास हुआ। अब हम बात कर रहे थे तो उत्तर भारत में भी आप देखिए अधिकतर जो है उत्तर पश्चिमी जो क्षेत्र था, पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, उसी को लाभ हुआ, उसी को लाभ हुआ। तो इस प्रकार से क्या है, बाकी बहुत सारे अन्य क्षेत्रों को उस प्रकार से लाभ नहीं मिला। तो अगर आप भारत के संदर्भ में देखें तो क्षेत्रीय विषमता भी क्या है, इससे कहीं ना कहीं बढ़ रही है। इसके अलावा देखिए एक और चीज, सभी फसलों का इसका इसको समान रूप से लाभ नहीं मिला। सबसे मुख्य रूप से जो लाभान्वित फसल थी वो गेहूं और उसके बाद चावल, ठीक है। तो गेहूं और चावल को ही इसका विशेष लाभ मिला। आप क्या कह सकते हैं, ठीक है, सभी फसलों को, सभी फसलों को इसका लाभ प्राप्त नहीं हुआ, सभी फसलों को इसका लाभ प्राप्त नहीं हुआ। इसमें आप लिख सकते हैं विशेषकर गेहूं, विशेषकर गेहूं और चावल को ही इसका लाभ प्राप्त हुआ। हालांकि एकदम ऐसा नहीं कि बाकी अन्य फसलों को एकदम लाभ नहीं हुआ, जो मोटे अनाज थे उनको भी इसमें कहीं न कहीं शामिल किया गया, लेकिन जितना इन दोनों को फायदा मिला, बात जब आप आलोचना की कर रहे हैं नकारात्मक लाभ की, तो सभी फसलों को नहीं, जितना इनको गेहूं और चावल को मिला, सबसे अधिक तो गेहूं। हमने आपको बताया था कि पहला जो चरण था आपने देखा उन्नीस सौ छाछठ सड़सठ से इक्यासी वाला, उसको तो गेहूं की क्रांति कहकर ही उसकी आलोचना भी की गई कि बाकी नहीं, सब गेहूं में ही केवल लाभ हो रहा है। तो और हरित क्रांति का संदर्भ भी जो शुरुआती दौर में आप देखें वो गेहूं की उत्पादकता में वृद्धि और गेहूं के कुल उत्पादन में वृद्धि से ही जोड़कर देखा जाता है। तो ये भी आप देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप ये देखिए, मतलब क्रॉप जो डिस्पैरिटी है वो भी इस संदर्भ में बढ़ा। इसके अलावा और क्या बात हुई, इसके अलावा आप देखिए कि लगातार क्या है, बड़े पैमाने पर, बड़े पैमाने पर उर्वरकों के प्रयोग से मृदा में बहुत विषाक्त पदार्थों की मात्रा में वृद्धि हुई। क्या है, बड़े पैमाने पर, बड़े पैमाने पर रासायनिक उर्वरकों, उर्वरकों और कीटनाशकों के प्रयोग से, और कीटनाशकों के और कीटनाशकों के प्रयोग से मृदा में विषाक्त जो पदार्थ हैं, टॉक्सिक मटेरियल, मृदा में विषाक्त पदार्थों की मात्रा में वृद्धि, विषाक्त पदार्थों, टॉक्सिक जो एलिमेंट थे, जो टॉक्सिक एलिमेंट थे, उनकी मात्रा में वृद्धि हुई। तो यह भी एक महत्वपूर्ण है, इसको भी आप देख सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
देखिए पहले ही बात हुई कि हाइब्रिड जो सीड है उसको बड़े पैमाने पर जल की आवश्यकता होती है। अब जब जल की आवश्यकता होती है तो जल का दोहन बहुत ज़्यादा हुआ, तो भौमजल का दोहन इतना ज़्यादा हुआ कि उसमें ग्राउंड वाटर जो था वो जो है भूमिगत जल उसमें काफ़ी ह्रास हुआ। ठीक है, तो बहुत ज़्यादा भौम जल स्तर काफ़ी नीचे गिर गया। तो भौम जल स्तर में गिरावट, भौम जल स्तर में गिरावट, जो ग्राउंड वाटर था, किसकी बात कर रहे हैं हम लोग, जो ग्राउंड वाटर भौम जल स्तर, भौम जल जल स्तर में गिरावट, जो ग्राउंड वाटर था उसमें क्या है, काफी ज्यादा जो है गिरावट महसूस की गई, क्योंकि लगातार निरंतर जो है, निरंतर आप देखें कि जो जल की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए निरंतर ज़्यादा सिंचाई की वजह से, जल के दोहन की वजह से जो ग्राउंड वाटर था, भौम जल स्तर था, उसमें क्या है, काफ़ी गिरावट उत्पन्न हुई। इसको आप देखें तो भौम जल स्तर में गिरावट महसूस की गई। इसके अलावा आप देखें कि जैसे हरियाणा, पंजाब और जो उसके बाद फिर जो उत्तरी राजस्थान जैसे क्षेत्रों में बड़े पैमाने पर मृदा में लवणीकरण और क्षारीकरण की समस्या देखी गई। मृदा में लवणीकरण और क्षारीकरण की समस्या क्या है, बहुत तेजी से उसमें विस्तार हुआ। तो क्या आप कह सकते क्यों? क्योंकि वही आप देखेंगे जैसे सिंचाई, चूंकि ये अर्ध शुष्क शुष्क क्षेत्र थे तो सिंचाई बहुत ज़्यादा हुई, उसके बाद वाष्पन हुआ, तो जब पहले तो जल नीचे गया, उसके बाद फिर वहां से लवण के साथ ऊपर आया, तो पूरी तरह से जल वाष्पीकृत हो गया। लेकिन आप देखिए जो साल्ट था वो पूरी तरह से वो मृदा पर, वो परत, ऊपरी परत पर एक जमा हो गई, सफेद जैसी परत। जब आप मृदा पढ़ते हैं तो मृदा में भारत में कुल आठ प्रकार के मृदा का विभाजन किया गया है। उसमें एक लवणीय और क्षारी क्षारीय मृदा है और वो मुख्य रूप से मानवजनित कारणों से क्या है, निर्मित हुई है। और उसमें ये प्रथम हरित क्रांति वाले क्षेत्र को लेकर इसके साथ साथ जो Indira Gandhi command area development जो पूरा प्रोग्राम है और इंदिरा गांधी नहर वाला जो क्षेत्र है, जो कि आप देखें पूरा राजस्थान तक उसका विस्तार पश्चिमी राजस्थान तक है, तो उससे जो है बड़े पैमाने पर ये लवणीकरण की समस्या, तो मृदा में मृदा में लवणीकरण की समस्या, और इससे क्या होगा, मृदा की गुणवत्ता में ह्रास। ये इससे क्या है, इससे आप देखिए मृदा की गुणवत्ता में ह्रास होगी, इससे मृदा इससे मृदा गुणवत्ता में ह्रास, मृदा की क्वालिटी में गिरावट आएगी, जिससे उपज क्या है अब ज्यादा, अब कितना भी वहां आप देखिए लगातार उर्वरकों का प्रयोग कर ले, एक सीमा से ज्यादा उत्पादन संभव नहीं। आप देखिए उड़ता पंजाब एक मूवी भी बनी, आपने देखा होगा, वहां पंजाब की जो स्थिति है अब वो उस प्रकार से नहीं रही। तो जितना लाभ शुरुआत में मिला वो कहीं ना कहीं आप देख लीजिए कि वो एक सीमा तक पहुंच गया। अब उसमें तमाम सारी वहां समस्याएं दिख रही हैं, तमाम पर्यावरणीय, और ये आप जो देख रहे हैं अभी आपके सामने है, भौम जल स्तर में गिरावट है, मृदा में लवणीयता है, मृदा में जो टॉक्सिक जो एलिमेंट्स हैं, मृदा में विषाक्त तत्वों का प्रवेश है, तो उससे जो है वहाँ गुणवत्ता काफ़ी ज़्यादा क्या है मृदा की खराब हुई। तो ये एक चीज़ है, इसको भी आप देख सकते हैं, इससे भी आप देख सकते हैं। इसके अलावा जगह जगह देखिए क्या हुआ, जगह जगह जल जमाव और जगह जगह मृदा अपरदन की समस्याएं भी बढ़ी। तो इसमें क्या हुआ, जगह जगह पर, जगह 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 जल जमाव और मृदा अपरदन मृदा अपरदन की समस्या में वृद्धि देखी गई, की समस्या में वृद्धि देखी गई। ठीक है, तो ये भी एक समस्या आप देखिए। तो इस प्रकार आप अगर देखें, पीछे से आप इसको देखें कि क्या क्या, तो देखिए ये नकारात्मक प्रभाव केवल बड़े किसानों को लाभ मिला सबको, यानी इंक्लूसिव नहीं था। अब इसी में आप जोड़ सकते हैं, यानी ये समावेशी नहीं था, सभी को लाभ नहीं पहुंचा। समावेशी मतलब जो सबको शामिल करे, तो समावेशी नहीं था। डिस्पैरिटी देखिए, चाहे क्षेत्रीय विषमता, चाहे फसलों के स्तर पर सबको लाभ न मिल पाना, इन चीजों को भी आप देख सकते हैं, है ना। इसके अलावा आप देखिए कि रासायनिक उर्वरकों, कीटनाशकों के प्रयोग से हमने बताया विषाक्त जो पदार्थ हैं उनकी मात्रा में वृद्धि। इसके अलावा आप देखिए भौम जल स्तर में गिरावट, मृदा लवणीकरण और क्षारीकरण की समस्या, तमाम कई सारे विदेशी जो है, विदेशी जो तमाम सारी बीमारियां आप देखिए लगातार क्या हुआ, खरपतवार नाशक और कीटनाशकों के प्रयोग से क्या हुआ कि जो भारतीय परिवेश में अब बहुत सारे कीट जो है बहुत कम कह लीजिए दवाओं से मर जाते थे, अब वो एडॉप्टेशन हो गया। समझिएगा, जैसे क्या होता है कि जितना ज़्यादा हाई पावर की आप दवा देखिए देते चले जाएंगे, उतना ही वो उसके विरुद्ध रेजिस्टेंस पावर, एक प्रतिरोधक क्षमता विकसित होती जाएगी। एक उदाहरण देखते हैं ना, जैसे पहले आप लगाते थे कुछ मच्छर उच्छर मारने की, वो जैसे वेपर वगैरह, ऑल आउट, गुड नाइट, जो भी चीज़ें आप इस्तेमाल करते हैं बड़े आसानी से मर जाते थे। अभी देखिए वो निकलता रहता है वेपर वगैरह, उसी के ऊपर जाकर चुनौती देते हैं, तो अब वो उतने आसानी से। तो वैसे ही क्या होता है ना कि जब आप बहुत ज़्यादा कीटनाशक, खरपतवार नाशक का प्रयोग करते हैं तो तमाम छोटी छोटी जो बीमारियां हैं ना वो धीरे धीरे बहुत सारी ऐसी नए नए कीट पतंगे कह लीजिए कि इस प्रकार से बड़े एडॉप्ट कर जाते हैं और उनको हाई डोज की ज़रूरत होने लगती है। और जितना ज़्यादा आप हाई चूंकि इस प्रकार से रसायन का इस्तेमाल करेंगे वो कहीं न कहीं अनाज में भी आपका जो ग्रेन अनाज होगा उसमें भी वो विषाक्त पदार्थ की मात्रा उसमें भी कहीं न कहीं स्पष्ट हो सकती है, दिख सकती है। तो ये भी एक प्रकार की समस्या थी। तो नई बीमारियों का इसमें क्या कहेंगे आप, फसलों में नई बीमारियां, कहीं न कहीं यही सब प्रभाव था, फसलों में नई बीमारियां, फसलों में नई बीमारियां जो है देखी गई, फसलों में नई बीमारियां देखी गई, ये भी एक प्रकार की समस्या, ये भी एक प्रकार की समस्या है। तो ये सब आप देख सकते हैं कि ये सारी कमियां रहीं। जब आप हरित क्रांति के नकारात्मक प्रभाव की बात करते हैं तो ये सारी चीजें उसके सामने आती हैं। तो ये हुआ। अब इसके बाद आप बात करें कि जैसे हम लोग बात कर रहे थे कि द्वितीय हरित क्रांति की जो आवश्यकता पर बल क्यों दिया जा रहा है, और द्वितीय हरित क्रांति या भारत में जिसको हमने कहा कि bringing green revolution in eastern India जैसा प्रोग्राम क्या है, तो समझिएगा ये सब आपने नकारात्मक सकारात्मक देख लिया है। जैसे हम लोग बात कर रहे थे कि दसवीं पंचवर्षीय योजना, इंद्रधनुषी क्रांति, उसके बाद फिर ग्यारहवीं यानी 2007 से 2012, एक ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में सतत कृषि विकास की अवधारणा रखी गई। ठीक है, क्या बात कर रहे हैं, तो ये हो गया है। अब बात कर रहे हैं, हमने कहा ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में ये सब हो गया, अब एक नकारात्मक सकारात्मक हो गया। आगे वाला जो कदम है तो ग्यारहवीं जो पंचवर्षीय योजना थी में सतत कृषि विकास, सतत कृषि विकास, सस्टेनेबल जो एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट है, सस्टेनेबल एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट, सतत कृषि विकास पर विशेष बल दिया गया, पर विशेष बल दिया गया। और यही इसी में आप देखेंगे इसी दौरान 2010 2011 में राष्ट्रीय कृषि विकास योजना के अंतर्गत राष्ट्रीय कृषि विकास योजना, जिसको आप आर के वी वाई भी कहते हैं, इसी को आप क्या कहते हैं, आर के वी वाई, राष्ट्रीय कृषि विकास योजना के अंतर्गत के अंतर्गत एक फ्लैगशिप प्रोग्राम, एक फ्लैगशिप प्रोग्राम था जिसको बीजीआरआई के अंतर्गत एक फ्लैगशिप प्रोग्राम, फ्लैगशिप कार्यक्रम चलाया गया। इसी को आप कहते हैं, जिसको आप कहते हैं ब्रिंगिंग Green Revolution, इसी को शॉर्ट में आप कहते हैं B G R E I, B G R E I, bringing green revolution to eastern India, bringing green revolution to eastern India, B G R E I programme. और आप देखें इसी को, ये जो नई चीज है, इसी को द्वितीय हरित क्रांति भी कहा जा रहा है। क्या आप बात कर रहे हैं हम लोग, हम लोग यही सब संदर्भ है second green revolution, second green revolution की चर्चा कर रहे हैं। यानी भारत में इस समय द्वितीय हरित क्रांति पर बल दिया जा रहा है और यही सारी चीजें हैं जो सतत कृषि विकास की बात हम कर रहे हैं, जिसमें हमने कहा bringing green revolution in eastern India to eastern India की बात कर रहे हैं। यही क्या है, द्वितीय हरित क्रांति के संदर्भ में देखा जा सकता है। क्योंकि देखिए जो प्रथम हरित क्रांति था उसका जो नकारात्मक प्रभाव था वो बहुत स्पष्ट होने लगा। आपने देखा कितने नकारात्मक प्रभाव पड़े, लाभ सबको नहीं एक समान पहुंचा, और लगातार उसमें आप देखिए जलवायु परिवर्तन का खतरा जो है अलग से वो कृषि पर मंडरा रहा है। तो यहां आप एक देखें, बड़ा महत्वपूर्ण है कि एक द्वितीय हरित क्रांति की बात हम करते हैं, और जब द्वितीय हरित क्रांति की बात हम करते हैं तो इसमें आप देखिए क्योंकि आवश्यकता है, आबादी का साइज लगातार बढ़ रहा है, आबादी का साइज लगातार बढ़ रहा है, उस अनुपात में कृषि भूमियों में वृद्धि नहीं हो रही है। तो हमें जो कृषि भूमियां हैं उसी में जहां अभी पूरा पोटेंशियल या पूरा जो, जो भी क्षमता है, अगर उस क्षमता को पूरी तरह से हमने यूटिलाइज नहीं किया है, उसका लाभ नहीं उठाया है, तो अब उसी के लाभ उठाने का वक्त है। तो इसीलिए जो है द्वितीय हरित क्रांति की आवश्यकता पर बल दिया जा रहा है, क्योंकि उत्पादन को तो बढ़ाना ही होगा।
लगातार आबादी के साइज, हमारा आबादी का साइज लगातार बढ़ रहा है। खाद्य सुरक्षा, असुरक्षा जो है उसकी चुनौतियां जो हैं वो बहुत प्रमुख हैं हमारे ऊपर। तो इस प्रकार से देखिए, लेकिन एक बात महत्वपूर्ण उसमें क्या है कि क्या ऐसा ही होगा जैसे पहली थी कि हम नकारात्मक जो उसके प्रभाव हैं उसको कम से कम करने का प्रयास, प्रयास करेंगे। एक बड़ा स्टेटमेंट देखिए, जो स्वामीनाथन जी हैं उनका एक बहुत महत्वपूर्ण स्टेटमेंट था। स्वामीनाथन जी ने कहा था कि जो Green Revolution है, उन्होंने क्या कहा था, green revolution became greed revolution but it should be evergreen revolution. उन्होंने क्या कहा कि जो Green Revolution है वो ग्रीड रिवोल्यूशन में बदल गई, यानी लालच समझ लीजिए, अंधाधुंध दोहन हुआ और उसी से तमाम सारी पर्यावरणीय जो मिट्टी को समस्या, जो हमने कहा लवणीकरण को समस्या, जो देखिए लगातार ग्राउंड वाटर जो था उसमें गिरावट, वो सारी समस्याएं उसी से। इसीलिए क्या इसको सदा हरित क्रांति में बदलने की आवश्यकता है। तो जब सदा हरित क्रांति की बात की जाती है तो इसका मतलब क्या है, तात्पर्य क्या है? तात्पर्य वही सतत कृषि से है। और जहां सतत शब्द आ गया वहां समावेशी अपने आप जुड़ा हुआ है। तो सतत में मतलब ही क्या है कि आप जो दोहन है दोहन करिए, लेकिन अंधाधुंध दोहन नहीं। उसमें मृदा की गुणवत्ता को, कृषि की गुणवत्ता को बनाए रखते हुए उत्पादन को बढ़ाने की बात की जाती। और जहां पोटेंशियल अभी नहीं है, जहां पूरी तरह से यूटिलाइज किया गया उसको भी यूटिलाइज करने की बात है। तो क्या हमने स्टेटमेंट कहा वो भी बहुत महत्वपूर्ण है। क्या बात हमने कहा, इसको आप कहीं कोट कर सकते हैं स्वामीनाथन जी के शब्दों में। क्या जो Green Revolution है, green revolution became greed revolution, became greed, देखिए शब्द देखिएगा ध्यान से, green revolution became greed revolution but it should be evergreen revolution. तो यही जो आप देख रहे हैं ये क्या है, ये सदा हरित क्रांति की बात कर रहे हैं वो। और जब सदा हरित क्रांति की बात करते हैं तो यही जो है, यही वास्तव में सतत कृषि, यही वास्तव में क्या है, सतत कृषि है ना। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है। तो जो बीजीआरआई वाला प्रोग्राम है उसमें आप देखें कि उसमें पूर्वी भारत के, पूर्वी भारत के जो सात राज्य हैं उसमें उसके इंप्लीमेंटेशन की बात की। आपने भी पीछे देखा है बीजीआरआई जो प्रोग्राम है इसी के संबंध में बीजीआरएआई पीछे आपने फुल फॉर्म देखा है। ये पूर्वी भारत के सात राज्यों, पूर्वी भारत के सात राज्यों में देखिए कौन कौन से, वो भी देख लीजिए। इसमें अब आपका बिहार है, पश्चिम बंगाल, असम, झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और पूर्वी उत्तर प्रदेश, क्योंकि पश्चिमी को तो मान लीजिए लाभ पहले प्राप्त हुआ था। पश्चिमी और पूर्वी उत्तर प्रदेश की जो कृषि की संरचना वो अलग है एकदम, तो पूर्वी उत्तर प्रदेश, तो ये सात राज्य जो थे इसमें। और इसमें जब आप बात करते हैं तो इसमें ये मुख्यतः क्या है, जो क्रॉप पैटर्न, जो राइस जो पैटर्न है, ये मुख्य तौर पर क्या है, ये चावल प्रधान, ये सभी क्या है वास्तव में। अगर आप इन सब राज्यों को देखें तो वास्तव में क्या है, ये चावल प्रधान क्षेत्र है। ये क्या है, चावल प्रधान क्षेत्र है ये। तो इसमें चावल के प्रोडक्शन को मैक्सिमम करने से लेकर, चावल की फसल को यूटिलाइज करने से लेकर, वहां उत्पादकता बढ़ाने से लेकर, उसके साथ साथ गेहूं पे भी और साथ में जो अन्य अनाज हैं उसको भी उसमें यूटिलाइज किया गया, उसमें जोड़ा गया। लेकिन मुख्यतः ये चावल कृषि प्रधान क्षेत्र हैं। और इसमें आप देखिए कई प्रकार की चीजों को जोड़ा गया। जैसे आप देखें कि यहां जो लाभ है वो सभी को, यानी छोटे बड़े सबको लाभ सुनिश्चित किया जा सके, तो इसके अंतर्गत जो है सभी किसानों को, यानी ये समावेशी होगा। ये क्या होगा, इसके अंतर्गत आप देखें तो इसके अंतर्गत ये जो आप देख रहे हैं, इसके अंतर्गत इसके अंतर्गत सभी कृषकों को लाभ को लाभ का लक्ष्य रखा गया। इसके अलावा देखिए आप, कृषि जागरूकता में विकास, किसानों की जागरूकता, जागरूकता में वृद्धि, उन्हें जो प्रशिक्षण, किसानों को विशेष प्रशिक्षण ठीक है, जो इसके साथ साथ जो तमाम सारी चीज हैं, प्रबंधन एक, एक कह लीजिए एकीकृत जो कृषि संबंधी योजनाएं हैं, जिसमें चाहे आप देखिए जो उर्वरक है उसके प्रबंधन की बात करें, चाहे जल प्रबंधन की बात करें, जल प्रबंधन तो इसमें जो माइक्रो इरिगेशन सिस्टम्स हैं, सूक्ष्म सिंचाई पद्धतियों का भी इस्तेमाल की बात किया गया, जो भौम जल स्तर है उसमें गिरावट ना हो उसके लिए भी, ठीक है, जो मृदा में कहीं लवणीयता या क्षारीयता की समस्या उत्पन्न ना हो उसके लिए भी। तो पूरी तरह से किसानों को जागरूकता में, इसमें किसान, किसानों की जागरूकता में वृद्धि से लेकर किसानों को विशेष प्रशिक्षण से लेकर किसानों को जो भी जानकारियां हैं कृषि संबंधी, मृदा की जो उर्वरता है, मृदा में जो पोषक तत्वों की कमी है उससे संबंधित, अब तो देखिए तमाम सारी चीज़ें ऐड हो गई, स्वायत्त सॉइल हेल्थ कार्ड वगैरह आप जानते हैं, तो उसमें जिसकी जितनी आवश्यकता है, हालांकि सही ढंग से इंप्लीमेंट नहीं हो पा रहा है लेकिन उसको करने की आवश्यकता है। तो आप ये देख सकते हैं ये सारे जो है लाभ ये इसमें शामिल हैं। सूक्ष्म सिंचाई पद्धति आप इसमें कह सकते हैं, सूक्ष्म सिंचाई पद्धतियों का विकास, मृदा सुधार बहुत महत्वपूर्ण है, मृदा सुधार, इसमें जो ऊसर सुधार है ये सब ऊसर सुधार, मृदा अपरदन में, मृदा सुधार में ऊसर सुधार, उसके साथ साथ मृदा अपरदन की समस्या से बचाव, मृदा अपरदन की समस्या से बचाव, ये सारे इसके अंतर्गत क्या है, शामिल है। तो समावेशन की प्रक्रिया, सभी किसानों को लाभ पहुंचे जैसा कि ऊपर आप देख रहे हैं। तो ये एक ऐसा प्रोग्राम है, ऐसा कार्यक्रम है जिसमें सदा हरित, जैसे मैंने कहा कि सस्टेनेबल होना चाहिए, जो पहले से जो नुकसान हुआ पहले हरित क्रांति में वो नुकसान यहाँ ना हो, इसको पूरी तरह से सुनिश्चित करने का प्रयास किया गया है और लगातार उसी दिशा में प्रयास हो रहा है। तो ये हरित क्रांति आपने पूरा देखा। हरित क्रांति के संदर्भ में उसके जितने पहलू थे उन सभी चीज़ों को आपने देखा, कैसे प्रारंभ हुई, कैसे किन चरणों में आगे बढ़ी, उसका सकारात्मक नकारात्मक क्या उसका प्रभाव था, उसके साथ उसका आधार क्या था, और द्वितीय हरित क्रांति की जो आवश्यकता लगातार तेजी से आबादी बढ़ने के साथ उत्पादकता बढ़ाने की जो आवश्यकता है, लेकिन साथ-साथ ये भी सुनिश्चित करने की आवश्यकता है कि नकारात्मक प्रभावों को कम से कम किया जा सके, जैसा उदाहरण हमने पहली हरित क्रांति में देखा है, तो वो सारी चीज़ें ना हो, इसको सुनिश्चित करने का प्रयास किया जा रहा है। तो ये आपका जो हरित क्रांति और उससे संबंधित जितनी चीज़ें थी वो आपके सामने हैं, आप इसका लाभ ले सकते हैं। तो ये वाला टॉपिक यहीं समाप्त होता है, किसी नए टॉपिक के साथ फिर से मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।